हेलो गाइस, मैं आपका भाई दोस्त educator of economics Love Kaushik. आज की क्लास में business economics का चैप्टर नंबर थ्री पूरा का पूरा खत्म कर देंगे विद एमसीक्यू प्रैक्टिस। और दोस्तों आईसीएआई के स्टडी मटेरियल के हिसाब से चैप्टर नंबर थ्री का नाम है theory of production and cost. यहां पर दो चीजें इंक्लूड है, प्रोडक्शन भी और कॉस्ट भी। इस चैप्टर से न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आते हैं, वो डायग्राम दिखाकर यानी डायग्राम की फोटो छापकर आपसे डायग्राम से रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछ सकता है और कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन भी आते हैं। हर एक चीज करेंगे, क्रिस्टल क्लियर करेंगे। बस आपको एक बात बता दूं, इस चैप्टर की शुरुआत करने से पहले आप अपने आप को कोई बायर या कंज्यूमर या ग्राहक मत मानना। आप अज्यूम करके चलना कि आप कोई फैक्ट्री वाले हो, आप कोई दुकान वाले हो, आप कोई प्रोडक्शन करने वाले हो, तो आप अपने आप को सेलर या प्रोड्यूसर या मैन्युफैक्चरर मान के चलना। जब तुम ये मान के चलोगे ना कि तुम सामान बनाने वाले हो, तो तुम्हारा पॉइंट ऑफ व्यू प्रोडक्शन और कॉस्ट के हिसाब से चलने लगेगा, फिर आसानी से चैप्टर समझ में आ जाएगा। ठीक है। और लास्ट में जब ये दोनों चैप्टर मतलब दोनों यूनिट खत्म कर दी जाएंगी तो एमसीक्यू की प्रैक्टिस होगी। दो चीजें ना इसमें, प्रोडक्शन कॉस्ट, इसलिए एमसीक्यू की प्रैक्टिस करनी सबसे ज्यादा जरूरी है आपको, और वीडियो भी फिर एंड तक देखनी जरूरी है। एक इंपॉर्टेंट बात और आपको बताऊं कि जिस तरीके से आपका प्यार मिल रहा है ना कमेंट सेक्शन में, जो भी चीजें आप पूछ रहे हो, जैसे डिमांड वाली आ, क्लास के अंदर मैंने आपसे बोला था कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स का एग्जांपल दो यार, तो बहुत सारे बच्चों ने अलग अलग variety of complementary goods comment कर रखी थी। तो यार इससे तुम्हारे साथ का मुझे पता लगता है, तुम मेरे साथ मैं तुम्हारे साथ, सब मिलकर एक ही बार में ca foundation फोड़ देंगे। अब तुम्हें पता है कि बहुत सारे स्टूडेंट ca foundation की तैयारी करते हैं, सबका क्लियर क्यों नहीं होता? क्योंकि सब एक नॉर्मल तरीके से तैयारी कर रहे होते हैं। स्मार्ट तरीका पता है क्या? मैं इकोनॉमिक्स में आपको बताता हूं, सारे बच्चे पीछे पड़े हैं एक एक कॉन्सेप्ट की डेफिनेशन का रट्टा लगाने में, स्टडी मटेरियल में बिल्कुल लाइन टू लाइन पढ़ने में। अरे इस सब्जेक्ट में वो चीज काम नहीं आती, इस सब्जेक्ट में काम आती है। कॉन्सेप्ट समझाऊंगा, उसको समझ लो, एक एक चीज क्लियर करूंगा, रट्टा मारने की जरूरत नहीं है। आपको लैंग्वेज का पता लग जाएगा ना तो एमसीक्यू सॉल्व करने आपके लिए आसान हो जाएंगे। और फाइनली आपको एमसीक्यू ही मिलने वाले हैं ना आपके पेपर में, तो वो क्लियर तब होंगे जब तुम लैंग्वेज को समझने लगोगे। रट्टा मत मारना प्लीज। कॉन्सेप्ट समझाऊंगा, हाँ समझने बहुत ज्यादा जरूरी है, ये पता होना चाहिए कि क्या क्या चीज कैसे फॉर्मूले से कैलकुलेट होती है, कौन सा डायग्राम, कौन से कॉस्ट कर्व कैसे बनाए जाते हैं, वो सब चीजें पता होनी चाहिए। तो आईसीआई बोलती है कि इस वाले चैप्टर को दो यूनिट में डिवाइड किया है। यूनिट वन जिसका नाम theory of production है, यूनिट टू जिसका नाम थ्योरी ऑफ कॉस्ट है। हम पहले प्रोडक्शन करेंगे फिर कॉस्ट करेंगे। दोनों चैप्टर खत्म करने के बाद न्यूमेरिकल्स कैसे सॉल्व होते हैं वो आपको बताऊंगा। बीच में जहां पे जरूरत पड़ेगी कि कर्व डायग्राम कैसे बनाए जाते हैं उसकी डिटेल पता ही लगाए, मतलब डिटेल बताऊंगा ही ऑब्वियसली आपको। ठीक है दोस्तों, तो पहले शुरू करते हैं प्रोडक्शन से। जब जब कोई प्रोडक्शन का शब्द सुनता होगा तो उसके दिमाग में फैक्ट्री चलती होगी। फैक्ट्री में ही तो सामान बनाया जाता है, सामान बनाने को ही तो प्रोडक्शन कहते हैं। एक्चुअली प्रोडक्शन है क्या? देखो, दूध, चीनी, पानी, चाय पत्ती, इलायची, अदरक, लौंग, ना जाने क्या क्या मिक्स करके जब गैस पे गर्म करके उबाल देते हैं तो क्या बनती है? चाय। तो यार जो चीज हमने इस्तेमाल की वो रॉ मटेरियल, जो उनको इस्तेमाल करके फाइनल चीज मेरे सामने आ गई वो आउटपुट है।
और जो प्रोसेस था ना इस रॉ मटेरियल को आउटपुट में कन्वर्ट करने का, उस प्रोसेस को बोलते हैं प्रोडक्शन। हर फैक्ट्री में प्रोडक्शन होता है। फैक्ट्री के अंदर रॉ मटेरियल यानी इनपुट्स को आउटपुट में कन्वर्ट किया जाता है। तो बस ये कन्वर्जन प्रोडक्शन है। तो आप अगर प्रोडक्शन की डेफिनेशन सुनना चाहते हो तो यहां लिखी दी है, ये क्या है, it refers to the conversion of raw material, raw material की जगह वर्ड यूज करेंगे इनपुट्स, इनटू आउटपुट। बस हर चीज तुम्हारे हाथ में पेन है, पेन कैसे आया है, फैक्ट्री में से बन के आया है, और पेन के अंदर जो जो चीजें इस्तेमाल हुई थी बनाने में वो सब चीजें इनपुट्स कहलाई जाती हैं। अब प्रोडक्शन होने का हमें क्या फायदा होता है? हमें जो फायदा होता है, फायदे को यहां पर बोला गया है यूटिलिटी। तो चार तरीके के फायदे आपके कोर्स में बताए हुए हैं प्रोडक्शन करने के। पहला फायदा प्रोडक्शन इंक्लूड्स बोल दिया है ये टॉपिक, पेन का कलर चेंज करेंगे, येलो से बताऊंगा। हाँ जी, पहला फायदा प्लेस यूटिलिटी, जगह का फायदा हो जाता है। हर चीज तुम्हारे घर के पास नहीं बनती, लेकिन तुम इस्तेमाल तो करते हो। देख लो तुम्हारे आसपास जितनी भी चीजें हैं वो सब क्या घर के पास बनी है? सेब कहां से लाए हो? एप्पल, एप्पल क्या घर के पास प्रोड्यूस होता है? भाई कश्मीर में या हिमाचल में या किसी उत्तराखंड की जगह पर वो प्रोड्यूस हुआ है, फिर आपको मिल गया है। तो प्रोडक्शन होने का फायदा क्या है कि वो एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है। तो इसका एग्जाम्पल प्लेस यूटिलिटी का एग्जाम्पल बोल सकते हैं, जैसे कि एप्पल फ्रॉम कश्मीर, है ना, इजी एग्जाम्पल हो गया कश्मीर। चलो जी, फिर दूसरी यूटिलिटी है टाइम यूटिलिटी। अब हर चीज जब प्रोड्यूस होती है तो टाइम का फायदा होता है। लाइक चाय की बात करूं तो आजकल चाय बनाने में समय तो लगता ही है, लेकिन टी बैग्स आ गए हैं, गर्म पानी के अंदर उसको डालो, ऐसे ऐसे करो, डिप करो तो चाय बन जाती है जल्दी, इंस्टेंट चाय, इंस्टेंट कॉफी रेडी हो जाती है। तो तुम्हारा टाइम बचा नहीं बचा? बिल्कुल बचा। ऐसे ही मटर की सब्जी की अगर बात करो तो यार मटर खरीद के लाते हैं, फिर उसको छीलते हैं, फिर उसके दाने से सब्जी बनाते हैं। लेकिन बहुत सारी कंपनीज हैं जिन्होंने छिली छिलाई मटर, यानी उसके दाने को पैक कर रखा पैकेट में, तो तुम्हारा टाइम बच गया उसको छीलने में, सीधा इस्तेमाल में आ रही है चीजें। अब इंस्टेंट नूडल्स हैं, मैगी वगैरह, तुमने खुद तो वो मैदा से वो ऐसे ऐसे नहीं बनाए, मतलब लंबे लंबे लच्छे नहीं बनाए ना, वो बने बनाए आ गए, टाइम बच गया। तो एक सफल कंपनी है जो हमारे घर में उसकी मटर इस्तेमाल होती है, तो मैं लिखता हूं सफल मटर, मदर डेयरी की कंपनी है बेसिकली ये। तो सफल मटर जो है वो एग्जाम्पल हो गया दोस्तों टाइम यूटिलिटी का, मतलब टाइम बच गया, प्रोडक्शन से टाइम बचता है ना। फिर फॉर्म यूटिलिटी, फॉर्म का मतलब होता है पहले चीजें किसी और फॉर्म में थी, अब किसी और फॉर्म में हो गई, पहले उसका इतना फायदा नहीं था, अब उसका ज्यादा फायदा हो गया। होता नहीं होता ऐसा? सब्जी का ही देख लो ना, पहले मसाले अलग रखे थे, आलू अलग रखा था, अब दोनों को कन्वर्ट कर दिया सब्जी में, तो मसाले आलू आलू से सबसे मिक्स हो गए, सब्जी बन गई, तो फायदा हो गया। यानी फॉर्म यूटिलिटी का मतलब प्रोडक्शन की डेफिनेशन ही है, कन्वर्जन हो रहा है ये, conversion of raw material.
into final things या फाइनल, फाइनल दिख रहा है, फाइनल साफ लिखता हूं, इनटू फाइनल गुड्स या फाइनल आउटपुट बोल दो, ये बोल दो, ठीक है। अब है पर्सनल यूटिलिटी। बहुत सारी चीजों के कुछ पर्सनल फायदे होते हैं। ये बात हो रही है सर्विसेज के बारे में दोस्तों, सर्विसेज रेंडर की जाती है। अच्छा, गुड्स प्रोवाइड करते हैं ना, देते हैं, तो सर्विस देने को बोलते हैं रेंडर करना, ठीक है, रेंडरिंग सर्विसेज। सर्विस इंटरनेट की भी है, टीचिंग की सर्विसेज भी है, डॉक्टर की सर्विसेज भी है, ठीक है। तो प्रोडक्शन का ये फायदा भी है, सर्विस प्रोड्यूस होती है तो वो हर बंदे को पर्सनल तरीके से मिल जाती है। तो ये चार फायदे प्रोडक्शन के दिए हुए हैं, लेकिन फिर आपको बताता हूं, प्रोडक्शन तभी पॉसिबल है जब हम रॉ मटेरियल को यूज कर रहे होंगे। रॉ मटेरियल के अलावा प्रोडक्शन करने के लिए इंसान भी चाहिए, पैसा भी चाहिए, जमीन भी चाहिए जहां पर बिजनेस सेटअप होगा, है कि नहीं। तो प्रोडक्शन करने के लिए जिन भी चीजों की आवश्यकता होती है उन सब चीजों को बोलते हैं फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन। तो नेक्स्ट टॉपिक है फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन। इसको प्यार से आप लोग फैक्टर इनपुट्स भी बोल दो तो कोई बुरा नहीं मानेगा। चलो जी, अब किसी भी चीज के प्रोडक्शन में रॉ मटेरियल, बिजली, पानी, लैंड, लेबर, पैसा, एंटरप्रेन्योरशिप सब इस्तेमाल होती है। लेकिन हर एक चीज को Economics में, चाहे ग्यारहवीं बारहवीं की Economics हो, चाहे आपकी ca foundation की, हर चीज को फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन नहीं बोला गया, क्योंकि कुछ काम धंधे ऐसे हैं जो बिना रॉ मटेरियल के चल सकते हैं। जैसे कि एक ट्रेडर का काम होता है, वो एक बंदे से सामान खरीद के दूसरे बंदे को बेच देता है। अब जहां जिस दुकान से तुमने मोबाइल फोन खरीदा है वो उसने थोड़ी बनाया है, वो उसने किसी और से खरीदा, अपने ग्राहक को बेच दिया। खिलौने वाला क्या करता है, खुद थोड़ी खिलौने बना रहा है, कहीं और से खिलौने खरीद के लाया, किसी और को बेच दिए, तो उसने रॉ मटेरियल का इस्तेमाल नहीं किया। तो जब रॉ मटेरियल का इस्तेमाल नहीं किया दोस्तों, तो रॉ मटेरियल उसके लिए फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन नहीं है। लेकिन उसके लिए लेबर, वो काम कर रहा है, वो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है। उसने पैसे लगाए, उसने कोई ना कोई सेटअप किया होगा, बिजनेस, जमीन ली होगी, वो खुद एक बंदा है जो एंटरप्राइज है। एंटरप्राइज का मतलब बताऊंगा यहां पर, एंटरप्रेन्योरशिप। तो चार चीजें बहुत जरूरी होती है प्रोडक्शन के लिए, कोई भी बिजनेस एक्टिविटी के लिए। उन चार चीजों के बिना कोई बिजनेस एक्टिविटी पॉसिबल नहीं है, इसलिए उन चार चीजों को काउंट करते हैं हम। और उन चार चीजों का नाम आपको मुझे लगता है पहले से पता होगा। पहला लैंड, दूसरा लेबर, तीसरा पैसा, पैसा मतलब वेल्थ, प्रॉपर्टी, कुछ भी मान लो इसको, चौथा एंटरप्रेन्योरशिप, एंटरप्रेन्योर बोल लो, एंटरप्रेन्योरशिप बोल लो, एक ही बात है, ठीक है जी। ये चार चीजें मेन फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं। अब ग्यारहवीं बारहवीं में आपने सिर्फ इनके नाम सुने होंगे। अब हमें एक एक फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन की थोड़ी सी कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर्स पे ध्यान देना है। यहां से एमसीक्यू आ जाता है, किसी भी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन के बारे में कोई भी बात पूछी जा सकती है आपसे। तो लैंड से शुरुआत करते हैं, जमीन से शुरुआत करते हैं भाई। जमीन के बारे में कुछ बातें लिखी हुई है। पहली बात, जमीन के बारे में बता देता हूं, एक नेचर का गिफ्ट है, यानी इसको तुमने किसी फैक्ट्री में नहीं बनाया, ये कहीं उगी नहीं है, ये पहले से मिली हुई है। जमीन अपने आप में एक पैसिव फैक्टर है, एक्टिव फैक्टर नहीं है। पैसिव फैक्टर क्या होता है, एक्टिव फैक्टर क्या होता है? पैसिव फैक्टर मतलब जिसपे कुछ मेहनत करनी पड़े तब वो काम की बने, एक्टिव फैक्टर मतलब बिना मेहनत के वो काम की बन सकती है चीज। तो जमीन ऐसी है तो ऐसी की ऐसी रहेगी अगर उस पर कोई लेबर मेहनत नहीं करेगी तो, ठीक है। जमीन को हम एक जगह से उठा के दूसरी जगह शिफ्ट नहीं कर सकते। तो ऐसी कुछ फीचर्स है जमीन के बारे में लिखी है, मैं पढ़वा देता हूं आपको। हरे रंग का पेन लेंगे इस बार। तो लिखा है land is a free gift of nature, okay report है, लेकिन पैसों में मिलती है भाई, गिफ्ट, गिफ्ट है नेचर का, लेकिन जमीन बहुत महंगी है, लिटरली बहुत महंगी है। लैंड इज परमानेंट, ये हमेशा रहेगी, ये डिस्ट्रॉय नहीं हो सकती, इनडिस्ट्रक्टिबल पावर है ये, अपने आप में पावर ऐसी है। फिर land is a passive factor not active factor, यहां पर लेबर काम करेगी तो किसी काम की बनेगी ये, वरना किसी काम की नहीं है। तो पैसिव फैक्टर उसको ही बोलते हैं जिसपे कोई दूसरा बंदा आके इसको काम की बनाए, ठीक है। लैंड इज इमोबाइल, मोबाइल का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना। जमीन को तुम एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट नहीं कर सकते, ये फिक्स्ड है, ये इमोबाइल है। Land has many multiple purpose, बहुत सारे यूज है लैंड के। कोई बंदा रहने के लिए, घर के लिए इस्तेमाल करता है, कोई फैक्ट्री स्टैब्लिश करने के लिए इस्तेमाल करता है, कोई हमारा फार्म हाउस बना रहा है, कोई कुछ बना रहा है। तो कंजम्पशन एक्टिविटी, प्रोडक्शन एक्टिविटी कुछ भी हो सकती है लैंड पे, ठीक है। अगला, लैंड इज हेटेरोजीनियस। हेटेरोजीनियस वैसे होमोजीनियस वर्ड का उल्टा है, हेटेरोजीनियस का मतलब होता है अलग अलग, यानी डिफरेंट। तो अलग जमीन की अलग फीचर्स होती हैं, कोई जमीन उपजाऊ है, कोई जमीन उपजाऊ नहीं है, ठीक है ना। कहीं पर आलू ज्यादा उग सकते हैं, कहीं पर आलू ज्यादा नहीं उग सकते। अलग अलग जगह की अलग अलग जमीन है, वो उसकी मिट्टी की वजह से भी हो सकती है, किसी और रीजन की वजह से भी हो सकती है। तो लैंड हेटेरोजीनियस है जो डिफर करती है फर्टिलिटी में। फर्टिलिटी का मतलब होता है दोस्तों उपजाऊपन, उपजाऊ, क्या मैंने हिंदी में ठीक लिखा है पता नहीं, ठीक है। सॉल्यूशन उनका अलग अलग होता है, उसकी सूटेबिलिटी अलग अलग होती है, हर जगह जमीन अलग अलग होती है, बस इतना समझ लो। ये कुछ वर्ड्स दिए थे आपको एक्सप्लेन करने के लिए। आ, यहां से कुछ वर्ड याद रखना, लाइक पैसिव फैक्टर क्या होता है और इमोबाइल और हेटेरोजीनियस, ये बड़े इंपॉर्टेंट वर्ड है। तो लैंड हो गया एक फैक्टर of Production. दूसरे फैक्टर of Production पे आते हैं लेबर पे। लेबर को तुम अब वर्कर मत समझना, ये वर्कर नहीं है। वर्कर जब वर्ड यूज करूंगा तो वर्कर है लेबरर, ठीक है। ये लेबरर को वर्कर बोलते हैं, वर्क को बोलते हैं लेबर। वर्क जो काम है यानी जो मेहनत है, मेहनत को लेबर बोला है। अगर एक दिन में 24 घंटे हैं और तुमने 6 घंटे पढ़ाई की है, 18 घंटे पढ़ाई नहीं की, तो बोलते हैं 6 घंटे तुमने लेबर की है, मतलब मेहनत की है, और 18 घंटे पढ़ाई नहीं की तो बोलते हैं आपने आराम किया है। अब आराम में तुम्हारा खाना पीना सोना सब आ गया, ठीक है। अब आराम को यहां बोल देते हैं लेजर, नया वर्ड आएगा लेजर।
ठीक है। तो लेबर की खास बात होती है यार, मतलब मेहनत की खास बात होती है, अगर तुम मेहनत ज्यादा करोगे तो तुम्हें लेजर कम मिलेगा, अगर मेहनत कम करोगे तो तुम्हें आराम ज्यादा मिलेगा। तो there is a choice between labour and leisure. Labour के लिए क्या होता है, लेबर शिफ्ट हो सकती है। दिल्ली का बंदा मुंबई में काम कर सकता है, मुंबई का बंदा पुणे में काम कर सकता है, पुणे का बंदा पंजाब में, पंजाब का बंदा यूपी में, यूपी का बंदा बिहार में, कोई भी कहीं पे भी काम कर सकता है। लेबर तो मोबाइल होती है, लैंड की तरह इमोबाइल नहीं होती, मतलब शिफ्टेबल है एक जगह से दूसरी जगह। अब बस लेबर की कैरेक्टरिस्टिक्स अलग है। कोई बंदा प्रोडक्टिव हो सकता है, यानी कुछ लेबर, लेबर मतलब लेबरर, ठीक है ना, यानी जो तुमने काम किया है उसमें कुछ प्रोडक्शन किया है। कुछ बंदे ऐसे होते हैं खाली कुछ नहीं कर रहे। तो लेबर अलग अलग होती है। कुछ बंदों की कैपेसिटी है कि वो एक घंटे के अंदर दस यूनिट का प्रोडक्शन कर दे, कुछ बंदों की कैपेसिटी है कि वो एक घंटे के अंदर सौ यूनिट का प्रोडक्शन कर दे। तो लेबर की पावर भी अलग अलग होती है। बस एक बात ध्यान रखना, लेबर की जब सैलरी की बात आती है ना, यानी लेबरर की जब सैलरी की बात आती है, तो उसकी बार्गेनिंग की पावर लेबर के पास कम होती है, कंपनी के पास ज्यादा होती है, फर्म के पास ज्यादा होती है, क्योंकि लेबर ज्यादा क्वांटिटी में अवेलेबल है हाल फिलहाल इंडिया के अंदर। तो वैसे ही बात समझ लो आप। बार्गेनिंग पावर का मतलब क्या होता है, मोल भाव करवाना। जब तुम दुकान पे कपड़े खरीदने जाते हो तो बोलते हो भैया हजार रुपए की जींस नहीं खरीदूंगा, ये आप आठ सौ रुपए की लगा लो, तो आप बार्गेनिंग कर रहे हो। अब कंपनी में भी जब सैलरी के बारे में बात होती है तो वो कहते हैं नहीं मुझे पांच हजार नहीं चाहिए, मुझे छह हजार चाहिए। कंपनी बोलती है नहीं रख रहा तेरे को, तो लेबर डर जाता है, कहता है चलो पांच हजार ही दे दो, है ना। लेबर के पास बार्गेनिंग पावर बड़ी पुअर होती है। तो लेबर की कुछ फीचर्स देखनी है यार यहाँ पर। लेबर की फीचर दोस्तों, लेबर एक इंसान के एफर्ट्स हैं, एफर्ट मतलब मेहनत ही है। दूसरा, लेबर इज पेरिशेबल, वर्क तुम्हारा पेरिशेबल, मतलब जो तुमने घंटे बिताए हैं काम करने के लिए वो घंटे जिंदगी से खत्म हो गए। खत्म होनी चीजें, जो चीज खत्म हो जाती है ना उसको बोलते हैं पेरिशेबल। खत्म हो गए वो घंटे तुम्हारी जिंदगी से जितना तुमने काम किया है। Labour is an active factor, ये एक्टिव फैक्टर है, पैसिव फैक्टर नहीं है। मतलब ये खुद काम कर सकती है, इसको काम करवाने के लिए किसी और चीज की जरूरत नहीं है। Labour is inseparable from the labourer, labourer मतलब वर्कर, वर्कर से उसकी मेहनत अलग नहीं की जा सकती। यानी तुम हो, तुम्हारी मेहनत तुम्हारे अंदर है, तुम्हारी मेहनत को साइड में नहीं रख सकते निकाल के, ठीक है। Inseparable, both are with each other. Labour power differs from labourer to labourer, अलग अलग वर्कर की पावर अलग अलग होती है। एक बंदा सौ यूनिट का प्रोडक्शन कर सकता है, दूसरा बंदा पचास का, तो दोनों की पावर अलग हो गई, ठीक है। All labour may not be productive, जरूरी नहीं है हर एक लेबर प्रोडक्शन कर सकती है, कुछ लोग निठल्ले होते हैं, नहीं करते काम धंधा, ठीक है। फिर labour has poor bargaining power, bargaining power मतलब हर लेबर के पास वो पावर नहीं है कि वो पावर तो है, मतलब इतनी ज्यादा पावर नहीं है, कंपनी के पास ज्यादा पावर होती है बार्गेनिंग की, लेबर के पास कम होती है। लेबर इज मोबाइल, इसको एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट कर सकते हैं। And there is a choice between hours of labour, and hours of leisure, मतलब मजे में, आराम में और मेहनत के अंदर चॉइस करनी पड़ती है। ज्यादा मेहनत करोगे कम आराम मिलेगा, कम मेहनत करोगे ज्यादा आराम मिलेगा हाल फिलहाल। लेकिन भविष्य की बात कुछ और हो सकती है, अभी ज्यादा मेहनत करोगे तो भविष्य में ज्यादा आराम मिल सकता है, ठीक है ना। मतलब there is a choice between these two, okay, क्योंकि लिमिटेड आवर्स ऑफ लिविंग है, 24 घंटे ही होते हैं दिन में, तो उसकी बात की जा रही है यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ लेबर शॉर्ट होती है। अगला फैक्टर है कैपिटल। कैपिटल को आप प्रॉपर्टी बोल सकते हो, अपनी वेल्थ बोल सकते हो, प्रॉपर्टी बोल सकते हो। और एमसीक्यू में क्वेश्चन बहुत बार आया है कि कैपिटल अपने आप में एक स्टॉक कॉन्सेप्ट है। Economics में सारे चीजों को दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ था, एक स्टॉक कॉन्सेप्ट होते हैं, एक फ्लो कॉन्सेप्ट होते हैं। तो ये स्टॉक कॉन्सेप्ट है, मैक्रो Economics में होता है बेसिकली, लेकिन यहाँ पर नाम दिया हुआ है इसका। अब ये तुम्हारी वेल्थ है, तुम्हारी प्रॉपर्टी है। एक बिजनेस के पास प्रॉपर्टी क्या होती है? बिजनेस के पास मशीन होती है, उसका कैश होता है, उसकी बिल्डिंग है, बिजनेस की बिल्डिंग भी है, उसके पास बहुत सारे टूल्स रखे हैं, ठीक है। बिजनेस ने पेटेंट राइट लिया हुआ है, कॉपीराइट लिया हुआ है, ये सब बिजनेस की प्रॉपर्टी है भाई। बिजनेस के पास लेबर है, वो भी उसकी प्रॉपर्टी है जब तक वो काम कर रही है। तो ये सब चीजें कैपिटल कहलाती है। कैपिटल बहुत सारी टाइप की होती है, ये टाइप्स ऑफ कैपिटल है जो आपके आईसीआई के स्टडी मटेरियल में दी हुई है, इससे बाहर कोई टाइप्स ऑफ कैपिटल आपसे पूछी नहीं जाएगी। पहले नंबर पे दिया हुआ फिक्स्ड कैपिटल। फिक्स्ड कैपिटल वो है जो लंबे समय तक इस्तेमाल की जा सके, ड्यूरेबल। ड्यूरेबल का मतलब बहुत लंबे समय तक इस्तेमाल करना, नॉन ड्यूरेबल का मतलब शॉर्ट टर्म के लिए इस्तेमाल करना। तो जो बिजनेस के अंदर तुम्हारे टूल्स रखे हैं, जो इक्विपमेंट्स हैं, मशीन है, ये एक दिन में खत्म नहीं हो जाती, एक साल में खत्म नहीं हो जाती, ये सब ड्यूरेबल आइटम्स लंबे समय तक चलते हैं। फिर सर्कुलेटिंग कैपिटल दूसरे नंबर पे, सर्कुलेटिंग मतलब एक बार इस्तेमाल कर दी तो कर दी, खत्म, उसके बाद उसका कोई दोबारा रिपीट यूज नहीं हो सकता। तो नो रिपीट यूज वाली कैपिटल, यानी आपने जो पैसा लगा दिया एक बार वो लग गया, दोबारा उसको इस्तेमाल नहीं कर सकते। रॉ मटेरियल लगा दिया आपने मान लो प्रोडक्शन करने पे, तो दोबारा रॉ मटेरियल कहां से आएगा? वो दूसरा आएगा ना। तो जो रॉ मटेरियल आप कंज्यूम कर चुके बिजनेस में वो दोबारा नहीं आएगा, तो वो वाला रॉ मटेरियल आपका सर्कुलेटिंग कैपिटल हो गया। फिर एक रियल कैपिटल है और एक ह्यूमन कैपिटल है, उसके बीच में अंतर जान लो भाई, चाहे सर्कुलेटिंग कैपिटल हो चाहे फिक्स कैपिटल हो, ये प्रॉपर्टी है बिजनेस की, ये दोनों रियल कैपिटल है। रियल कैपिटल का मतलब बिजनेस की वो प्रॉपर्टी जिसको तुम वेल्थ मानते हो, जिस जिसपे तुम्हारा अधिकार है। अब देखो तुम्हारा अधिकार तुम्हारे फोन पे है, तुम्हारे पेन पे है, तुम्हारी स्कूटी पे है, तुम्हारी बाइक पे है, तुम्हारे घर पे है, तुम्हारे फर्नीचर पे है, तो वो तुम्हारी रियल कैपिटल है। जिस चीज पे तुम्हारा अधिकार तुम्हें दिखाई देता है वो चीज तुम्हारी रियल कैपिटल है। लेकिन इसके अलावा एक चीज और होती है जो तुम्हारे अंदर होती है और उस पर भी तुम्हारा अधिकार है, लेकिन तुम्हें मेनली वो फील हो रही है सिर्फ, जैसे कि तुम्हारा टैलेंट।
तुम्हारी स्किल्स, तुम्हारा एक्सपर्ट होना, ठीक है, तुम्हारी नॉलेज, ये चीजें भी तुम्हारी कैपिटल है दोस्तों। बिजनेस के पास भी ऐसा ही होता है कि बिजनेस की जो प्रॉपर्टी है सारी वो रियल कैपिटल है, और बिजनेस के लिए जो एम्प्लॉइज है, एम्प्लॉइज के अंदर जो स्किल्स है, उनका एक्सपर्ट होना है, वो ह्यूमन कैपिटल है, है ना। फिर एक होती है टेंजिबल कैपिटल, एक होती है इंटेंजिबल कैपिटल। टेंजिबल कैपिटल मतलब ये सारी कैपिटल जिसके बारे में बात की ऊपर तक, वन टू थ्री, ये ह्यूमन कैपिटल नहीं, ह्यूमन कैपिटल में एम्प्लॉइज को बोल सकते हो टेंजिबल कैपिटल। और इंटेंजिबल कैपिटल होते हैं पेटेंट्स, ये छू नहीं सकते, जो राइट्स वगैरह लेते हैं बिजनेस वाले, लीगल राइट्स वगैरह, वो सब, ये भी उनका ये अधिकार है भाई, जो साबुन मैं बनाता हूं वो साबुन कोई और नहीं बना सकता, क्योंकि मैंने इस साबुन को बनाने का कॉपीराइट या पेटेंट राइट लिया हुआ, पेटेंट राइट बोलते हैं, ठीक है। फिर इंडिविजुअल कैपिटल, जो एक अकेले इंडिविजुअल या ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल ने ऑन की हुई है, इंडिविजुअल या फिर ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल इसके ऑनर है, ठीक है। सरकार जिसकी ऑनर, सरकार बोलेंगे, फर्म में कोई बंदा ऑनर हो या बंदों का ग्रुप ऑनर हो, उसकी बात हो रही है। सोशल कैपिटल जो सबके काम आती है, जो सबके इस्तेमाल में आती है, सबके काम आने वाली ऐसी कैपिटल, यानी रोड, सड़क सब इस्तेमाल कर रहे हैं, ब्रिज, फ्लाईओवर ये सब इस्तेमाल कर रहे हैं, हाईवे सब इस्तेमाल कर रहे हैं, नहर नदी सब इस्तेमाल कर रहे हैं, तो सबके काम आने वाली, चाहे कोई भी बिजनेस हो कोई भी फर्म हो, ये पब्लिक गुड्स की तरह होगा सोशल कैपिटल। फिर कैपिटल फॉर्मेशन, फॉर्मेशन का मतलब होता है मेकिंग, बनाना, पैसा और बनाना, ये इन्वेस्टमेंट का दूसरा नाम है कैपिटल फॉर्मेशन। तो जब भी कहीं तुम पैसा लगा रहे हो वो कैपिटल फॉर्मेशन है। तो ये वैरायटी देख लो, टाइप्स ऑफ कैपिटल। इसके बाद स्टेज ऑफ कैपिटल फॉर्मेशन, यानी इन्वेस्टमेंट की स्टेज क्या होती है। सबसे पहले हम लोग जो अपना पैसा बचाते हैं ना, उसको सेविंग्स बोलते हैं। वो सेविंग किसी ना किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट में आके जमा हो जाती है, यानी बैंक में या किसी इंश्योरेंस कंपनी में या पोस्ट ऑफिस में हम जमा कराते हैं। फिर वो बैंक उस पैसे को आगे कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं, ठीक है, या लोन भी देते हैं किसी को, तो इन्वेस्टमेंट वो है। तो स्टेज क्या है, पहले हमारी हाउस होल्ड की सेविंग हो गई, हाउस होल्ड मतलब आम जनता, फिर इस सेविंग को मोबिलाइज किया, मोबिलाइज किया मतलब बैंक तक पहुंचाया या किसी दूसरे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट तक पहुंचाया, फिर इस बैंक ने इसको आगे इन्वेस्ट कर दिया। ये स्टेज है कैपिटल फॉर्मेशन की। तो ये भी एमसीक्यू में आ सकती है भाई, तीन स्टेज होती है, चार स्टेज होती है, दो स्टेज होती है, ऐसा आ सकता है। अगला एंटरप्रेन्योरशिप के बारे में बात करें, यानी फर्म की बात हो रही है बेसिकली, फर्म का जो स्ट्रक्चर है इसको एंटरप्रेन्योरशिप भी बोल सकते हैं। आ, ये एक इंपॉर्टेंट है यार, जो फर्म का स्ट्रक्चर है उसके बारे में बात हो रही है मेनली, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में अलग अलग डिटेल आपको जाननी है। क्या होता है, एक बंदा भी एंटरप्रेन्योर हो सकता है, एक इंसान एंटरप्रेन्योर हो सकता है अगर वो अपनी फर्म का पूरा ख्याल रखता है। उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है कि वो अपनी फर्म की कैपिटल को अच्छे से इस्तेमाल करे, रिसोर्सेज को अच्छे से इस्तेमाल करे। अगर फर्म के अंदर, कोई प्रॉब्लम है तो उसको सॉल्व करने की कोशिश करे और साथ में इनोवेशन पे ध्यान दे। इनोवेशन पे ध्यान देना कंपनी के अंदर एंटरप्रेन्योर का काम होता है। तो ये फंक्शंस लिखे हैं एंटरप्रेन्योर के। पहला कि इनिशिएटिंग का मतलब स्टार्ट करना होता है दोस्तों, बिजनेस को स्टार्ट करने वाला बंदा एंटरप्रेन्योर है असली में, यही मान लो, ठीक है। और रिसोर्स के बीच में कोऑर्डिनेशन डालने वाला, मतलब कोई प्रॉब्लम ना हो और सारे रिसोर्स इजीली अवेलेबल हो जाए। रिस्क लेने वाला बंदा, अनसर्टेन, अनसर्टेनिटी को जो बियर करता है, अफोर्ड करता है वो बंदा, और कंपनी में इनोवेशन को ख्याल रखने वाला बंदा। इनोवेशन का मतलब समझते हो ना, इनोवेट मतलब कुछ नया करते रहना बार बार। इन्वेंशन नहीं है ये, इनोवेशन है। इन्वेंशन तो साइंटिस्ट का काम हो सकता है, एक साइंटिस्ट भी एंटरप्रेन्योर हो सकता है। एंटरप्रेन्योर वो बंदा जिसने बिजनेस स्टार्ट किया है, इसको बिजनेस स्टडीज में प्रोमोटर बोल सकते हो आप, ठीक है। आगे आते हैं भाई कि एक एंटरप्राइज के ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं और लिमिट्स क्या होती है, वो सब पढ़ेंगे। यहां पर सिर्फ ऑब्जेक्टिव लिखे हैं, लिमिट नहीं। कॉन्स्ट्रेंट का मतलब लिमिट होता है। वैसे आगे बताता हूं कि क्या क्या प्रॉब्लम लिमिट होती है। पहले ऑब्जेक्टिव देख लो। पांच ऑब्जेक्टिव में डिवाइड किया हुआ है एक बिजनेस के ऑब्जेक्टिव को। पहला ऑर्गेनिक ऑब्जेक्टिव। ऑर्गेनिक का मतलब होता है एक कंपनी जो खुली है बस वो जिंदा रहे, बंद ना हो। एक कंपनी बंद कब होती है? जब वो लॉस में जाए, है ना। तो जब मतलब ज्यादा प्रॉफिट ना कमाए, सिर्फ सर्वाइवल कर ले। सर्वाइवल तब होता है जब वो अपनी इकोनॉमिक कॉस्ट को कवर कर ले। यानी मान लो पांच रुपए का उसने सामान बनाया है तो कम से कम पांच रुपए का तो बिक जाए सामान, ठीक है। तो जब उसकी इकोनॉमिक कॉस्ट कवर हो रही हो तो कंपनी का सर्वाइवल होता है। इकोनॉमिक कॉस्ट कवर होती है तो मतलब उसको एक नॉर्मल प्रॉफिट हो रहा होता है। अब ये नॉर्मल प्रॉफिट का मतलब समझ लो यार, इकोनॉमिक्स में बड़ा कंफ्यूज है हर एक स्टूडेंट नॉर्मल प्रॉफिट को सुन के। इसका मतलब होता है नो प्रॉफिट नो लॉस, इसलिए बोलते हैं नॉर्मल प्रॉफिट। जिसको हम आम भाषा में प्रॉफिट बोलते हैं ना, उसका मतलब होता है इकोनॉमिक्स में सिर्फ प्रॉफिट या सुपर नॉर्मल प्रॉफिट, सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट जो हम आम आम भाषा में समझते थे, ठीक है। अब नॉर्मल प्रॉफिट बोल दिया तो मतलब ना प्रॉफिट ना लॉस, ठीक है। अगला, एक कंपनी का अगर सर्वाइवल का ऑब्जेक्टिव पूरा हो जाए, यानी कंपनी सर्वाइव कर, कर ली, तो कंपनी चाहती है कि प्रॉफिट कमाए, तो प्रॉफिट कमाना इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव होता है, अर्निंग प्रॉफिट, ठीक है जी। सोशल ऑब्जेक्टिव होता है सोसाइटी को रीजनेबल प्राइस पर अच्छी क्वालिटी की गुड्स प्रोवाइड कर दे। रीजनेबल मतलब जायज रेट पे, रीजनेबल प्राइस पे गुड क्वालिटी प्रोडक्ट बनाना।
और ह्यूमन ऑब्जेक्टिव होता है कंपनी अपने एम्प्लॉइज का ख्याल रखे, एम्प्लॉइज के बीच में कोई डिस्ट्रीब्यूट, डिस्प्यूट हो रही है तो उसको सॉल्व कराए। और भाई अब आ गया नेशनल ऑब्जेक्टिव, देश के लिए क्या करे भाई, अच्छा प्रोडक्शन करके जीडीपी बढ़ाए और हमारे देश की तरक्की में कंट्रीब्यूट करे। तो यहां से क्वेश्चन आए हुए हैं, मतलब डीप क्वेश्चन ऑर्गेनिक ऑब्जेक्टिव के ऊपर लास्ट ईयर्स में देखा गया है, तो अच्छा क्वेश्चन है। ये नॉर्मल प्रॉफिट तक चला जाता है। तो बच्चे बेसिकली इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव समझते हैं। इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव का मतलब होता है प्रॉफिट अर्न करते रहना, और ऑर्गेनिक ऑब्जेक्टिव का मतलब होता है कंपनी सिर्फ जिंदा रहे प्रॉफिट कमा कमा के, चाहे वो प्रॉफिट का लेवल ना के बराबर है। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। अब इसकी कॉन्स्ट्रेंट है, बेसिकली प्रॉब्लम है एंटरप्राइज के साथ। दिक्कत क्या होती है, दिक्कत एक एक करके सुन लो। पहली दिक्कत प्रॉब्लम रिलेटिंग टू ऑब्जेक्टिव, जो कंपनी के ऑब्जेक्टिव है ना वही आपस में कंफ्लिक्ट कर रहे हैं। एक ऑब्जेक्टिव कह रहा है कि कंपनी को प्रॉफिट कमाना चाहिए, एक कह रहा है कि भाई सोशल ऑब्जेक्टिव है, रीजनेबल प्राइस पर चीजें प्रोवाइड करो। तो जब रीजनेबल प्राइस पर चीजें प्रोवाइड करोगे तो ज्यादा प्रॉफिट कैसे होगा, आपस में लड़ रहे हैं, ऑब्जेक्टिव कंफ्लिक्टिंग है। ठीक है, ऐसे ही प्रॉब्लम्स हैं कि कंपनी जब हम खोलेंगे तो उसकी लोकेशन क्या होगी और हमारे प्लांट का साइज, बड़ा प्लांट खोले या छोटा प्लांट खोले शुरुआत में। तो प्रॉब्लम्स है, एक बंदा जब कंपनी खोलता है तो जो दिक्कतें फेस करता है वो ये वाली दिक्कतें हैं, ये सोच लो बस आप, तो आसानी से कॉन्सेप्ट को समझ पाओगे। फिर problems relating selecting and organising physical facilities, company में जो फैसिलिटीज प्रोवाइड करनी है वो कौन कौन सी फैसिलिटी प्रोवाइड करनी है। ठीक है, पैसों की प्रॉब्लम, कहां से पैसा लाना है, कौन कौन फंडिंग करेगा, पैसा लिया है तो पैसा लगाना कहां पर है, कहां कहां इन्वेस्ट करनी है। Problem relating to organisation structure, अपनी कंपनी का स्ट्रक्चर कैसा रखोगे, फॉर्मल या इनफॉर्मल, ये बताओगे कि किस एम्प्लॉय को किस बंदे को रिपोर्ट करना है या नहीं बताओगे, सब बराबर है या कोई सुपीरियर सीनियर जूनियर है, ऐसा स्ट्रक्चर। ठीक है, problem relating to marketing, marketing में चार पी का ख्याल रखना पड़ता है। एक होता है प्राइस, एक होता है प्रोडक्ट, एक होता है प्रमोशन, एक होता है प्लेस। प्लेस का मतलब फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन, एक जगह से दूसरी जगह तक सामान ले जाना। इन चारों के बारे में जो भी समस्याएं होती हैं इसको बोलते हैं प्रॉब्लम रिलेटिंग टू मार्केटिंग। फिर लीगल फॉर्मेलिटीज, मतलब सरकार कब अपनी पॉलिसी चेंज कर रही है, कब टैक्स चेंज कर रही है, इन सब चीजों की दिक्कत गवर्नमेंट जो पॉलिसी बनाती है, ये दिक्कतें होती है लीगल फॉर्मेलिटीज की दिक्कतें। इंडस्ट्रियल रिलेशंस मतलब एम्प्लॉइज के बीच में रिलेशंस कैसे चल रहे हैं, मैन पावर के बीच में रिलेशन कैसे चल रहे हैं, इंडस्ट्री के आ, अंदर जो जो लोग इन्वॉल्व हैं उनके बीच में रिश्ते कैसे चल रहे हैं, तो ये भी कभी कभी प्रॉब्लम बन जाता है। एक बार मान लो सीनियर जूनियर का रिश्ता अच्छा नहीं है तो यार वो प्रोडक्शन में दिक्कत हो जाती है, मतलब वो उसकी बात नहीं मानता कभी कभी, है ना, ऐसी प्रॉब्लम डिस्प्यूट आते रहते हैं। तो एंटरप्राइज के बाद दोस्तों अगला आपका प्रोडक्शन फंक्शन। प्रोडक्शन फंक्शन के बारे में कुछ बातें बोलूं। प्रोडक्शन फंक्शन बताने से पहले एक कंपनी में कितने फैक्टर ऑफ इनपुट इस्तेमाल करके कितना प्रोडक्शन होगा ये डिसाइड करने वाले प्रोडक्शन इंजीनियर होते हैं, यानी एक साइंटिफिक काम है ये। तो प्रोडक्शन फंक्शन एक साइंटिफिक फंक्शन है, साइंटिफिक बोल दो या बोल दो इसको टेक्निकल फंक्शन है। तो प्रोडक्शन फंक्शन की अगर डेफिनेशन लिखी जाए तो ये इनपुट्स और आउटपुट के बीच का रिश्ता है, इनपुट्स और आउटपुट के बीच का रिश्ता है जो टेक्निकल है, फंक्शनल नहीं है। तो क्या बोलेंगे इसको? प्रोडक्शन फंक्शन इज टेक्निकल या फिर मैथमेटिकल वर्ड भी यूज करते हैं क्योंकि मैथ्स की इक्वेशन आएगी, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन या रिलेशन, क्या लिखूं relation, relationship between physical input and output, between physical input and physical output. अब यार इस प्रोडक्शन फंक्शन को कैसे एक्सप्रेस करते हैं, इधर लिखते हैं क्वांटिटी ऑफ गुड एक्स जिसका प्रोडक्शन हो रहा है इज द फंक्शन ऑफ यहां लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप, इनके नाम लिख दो, ठीक है। मतलब ये इक्वेशन बन गई प्रोडक्शन फंक्शन की। यहां पर तुम लैंड को टी से डिनोट कर दो, किसी से डिनोट कर दो, कैपिटल को के से कर दिया, सी से कर देते, कोई दिक्कत नहीं है, डिनोट करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये प्रोडक्शन फंक्शन अपने आप में दो तरीके का होता है, एक शॉर्ट रन प्रोडक्शन फंक्शन होता है, एक लॉन्ग रन प्रोडक्शन फंक्शन होता है। प्रोडक्शन फंक्शन की बात करें तो अलग-अलग इकोनॉमिस्ट ने अलग-अलग प्रोडक्शन फंक्शन की इक्वेशन भी बनाई हुई है। ये एक प्रोडक्शन फंक्शन जो इकोनॉमिस्ट, अमेरिकन इकोनॉमिस्ट थे कॉब और दूसरे थे डगलस, कॉब और डगलस ने मिलकर भी प्रोडक्शन फंक्शन बनाया है। तो यार वो कॉब डगलस का प्रोडक्शन फंक्शन आपको पढ़ना है, फिर शॉर्ट रन में प्रोडक्शन फंक्शन कैसा होता है वो पढ़ना है आपको, लॉन्ग रन में प्रोडक्शन फंक्शन कैसा होता है वो पढ़ना है आपको। मैं चाहूंगा कि एक बार आप ढंग से डेफिनेशन को पढ़ लो। तो इसके बाद आपको करना जरूरी है कि प्रोडक्शन फंक्शन को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, एक शॉर्ट रन प्रोडक्शन फंक्शन, दूसरा लॉन्ग रन प्रोडक्शन फंक्शन। तो पहले तो ग्यारहवीं बारहवीं की इकोनॉमिक्स से पता लग जाता है कि शॉर्ट रन वो टाइम पीरियड है जहां पर कम से कम एक फैक्टर को कांस्टेंट रखा हुआ है। कौन सा फैक्टर? चार फैक्टर होते हैं ना, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप। अगर तुम कम से कम एक फैक्टर को नहीं बदलोगे, दो को नहीं बदलोगे, तीन को नहीं बदलोगे, चारों को नहीं बदलोगे, तो शॉर्ट रन में जीरो। लेकिन लॉन्ग रन वो टाइम होता है जब तुम्हारे सारे फैक्टर बदल रहे हैं। बदलने का मतलब वेरिएबल है। जब ऑल फैक्टर वेरिएबल होते हैं तो बोलते हैं लॉन्ग रन चल रहा है। तो अलग-अलग बिजनेस का अलग-अलग टाइम चल रहा है, यहाँ पर एक साल या एक साल से ज्यादा के टाइम को कंसीडर नहीं किया हुआ है। तो बेसिकली शॉर्ट रन और लॉन्ग रन का प्रोडक्शन फंक्शन में कंपैरिजन करनी है तो ये बताएंगे शॉर्ट रन प्रोडक्शन फंक्शन वो प्रोडक्शन होता है where at least one factor constant हो, at least one factor is fixed और कांस्टेंट। एक कांस्टेंट है शॉर्ट रन, दो कांस्टेंट है शॉर्ट रन, तीन कांस्टेंट है शॉर्ट रन, चारों कांस्टेंट है शॉर्ट रन। लेकिन लॉन्ग रन सिर्फ तभी होगा जब all factors are changeable. All factors are changeable को बोलेंगे यहां पर वेरिएबल। वेरिएबल मतलब वेरी करते हैं भाई, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। और फिर कॉब डगलस अमेरिकन इकोनॉमिस्ट है दोनों के दोनों, इन्होंने बोला कि quantity of good X एक फंक्शन है इस इक्वेशन का के, यहां पर लिखा लेबर, यहां पर लिखा कैपिटल, के की पावर अल्फा और कैपिटल की पावर वन माइनस अल्फा। अब कैपिटल को ये सी बोल रहा है। यहां पर ये क्या कहना चाहता है? ये कहना चाहता है कि के और अल्फा दोनों पॉजिटिव कांस्टेंट वैल्यू है। इसको डिटेल में नहीं पढ़ना आपने, बस जो बता रहा हूं वो पढ़ना है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आ सकता है लेकिन, ठीक है। एल का मतलब लेबर है, सी का मतलब कैपिटल है, क्यू का मतलब क्वांटिटी है जिसका तुम प्रोडक्शन कर रहे हो उसकी क्वांटिटी है, मतलब क्वांटिटी ऑफ गुड एक्स मान लो यहाँ पर, ठीक है। और ये एक स्टैटिस्टिकल स्टडी की थी इन दोनों ने मिलकर अमेरिका में, स्टैटिस्टिकल स्टडी की थी जिसमें इन्होंने बताया था कि किसी भी चीज का प्रोडक्शन करने के लिए लेबर जो है वो थ्री फोर्थ कंट्रीब्यूट करती है और कैपिटल जो है वो वन फोर्थ कंट्रीब्यूट करती है। यानी प्रोडक्शन करने के लिए कैपिटल का जो कंट्रीब्यूशन है वो कम है, लेबर का ज्यादा है उस पर्टिकुलर स्टडी में। लेकिन इसको आगे बहुत डिटेल में Economics के जो स्पेशल कोर्सेज होते हैं Economics ऑनर्स, उसमें बताया गया है। ये बहुत सारे लॉज को और एक्सप्लेन करती है, तो इसको इतना सीमित रखा गया है आपके लिए, मतलब ज्यादा डीप एक्सप्लेनेशन है नहीं। इसके आगे दोस्तों the law of variable proportion या law of diminishing marginal returns लिख दिया यहाँ पर, दो है, लेकिन आपको बता दूं इसका एक नाम और है, इसी को ही बोलते हैं short run production function. Production को मैंने ऐसे लिख दिया आप, शॉर्ट रन प्रोडक्शन फंक्शन। ये इनपुट और आउटपुट के बीच का वो रिश्ता है जब कम से कम एक फैक्टर कांस्टेंट रहे। मान लो कि हम दो फैक्टर इस्तेमाल कर रहे हैं, चारों को तो छोड़ो, तब जब आसानी से समझ में आएगा ये। मान लो हम ये लैंड यूज कर रहे हैं, फिक्स्ड है मतलब कांस्टेंट है, जब ये कांस्टेंट है तो मतलब शॉर्ट रन वैसे ही हो गया, किसी भी चीज को कांस्टेंट मानोगे तो शॉर्ट रन हो गया। इसके ऊपर लेबर यूज कर रहे हैं, एक लेबर यूज की तो कुछ ना कुछ प्रोडक्शन शुरू होगा, एक और लेबर यूज की तो प्रोडक्शन और बढ़ जाएगा, एक से और बढ़ जाएगा, एक से और बढ़ जाएगा। यानी जब हम लेबर बढ़ाते रहेंगे ना, यानी लेबर एक वेरिएबल फैक्टर हो गया जो बदल रहा है, लैंड एक फिक्स फैक्टर है, ये कांस्टेंट है, तो जब इस पे लेबर को बढ़ाते रहेंगे प्रोडक्शन बढ़ता रहेगा। और लेबर अगर तुमने कुछ ज्यादा ही बढ़ानी शुरू कर दी, पांच छह सात आठ, तो यार लेबर की भीड़ होती रहेगी इस लिमिटेड जमीन पे, तो प्रोडक्शन तो बढ़ेगा लेकिन प्रोडक्शन के बढ़ने की स्पीड थोड़ी स्लो हो जाएगी। और जब प्रोडक्शन के बढ़ने की स्पीड स्लो हो जाती है तो बोलते हैं प्रोडक्शन डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज कर रहा है। इससे पहले फास्ट स्पीड से इंक्रीज कर रहा था, यानी इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज कर रहा था। फिर और ज्यादा लेबर रखोगे तो लेबर की भीड़ हो जाएगी उस जमीन पे, यानी प्रोडक्शन कम भी हो जाएगा। तो यहां पर प्रोडक्शन कम भी हो जाता है अगर लेबर को तुम ज्यादा ही बढ़ाते रहो। तो ये लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन बोलता है अगर हम एक वेरिएबल फैक्टर को बढ़ाते रहें, वेरिएबल फैक्टर जैसे कि इसमें माना है लेबर।
अगर इसको बढ़ाते रहो, ज्यादा से ज्यादा यूज करते रहो, तो हमारा टोटल प्रोडक्शन, इसको टोटल प्रोडक्ट बोलते हैं, अब जो वर्ड यूज करेंगे, ये पहले इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज करेगा, फिर ये डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज करेगा, मतलब स्लो स्पीड से बढ़ेगा, ये मैंने समरी में लिख दिया, डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज करेगा, यानी इंक्रीज तो पहले भी करेगा बाद में भी करेगा। अगर फालतू की और लेबर करोगे तो ये फॉल भी करने लग जाएगा, मतलब इंक्रीज नहीं करेगा, बेचारा गिर जाएगा, ठीक है। अब इस पूरी स्टेटमेंट को बोलते हैं the law of variable proportion. अब इस लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन में तीन स्टेज हो गई, पहली ये, दूसरी ये, तीसरी ये। इनको टेबल से दिखा देता हूं एक बारी। मान लो मैंने यहां लिखा है एक फिक्स्ड फैक्टर जो कि लैंड लिखा है, इसके साथ में लिखा है कैपिटल, कैपिटल लिखूं लेबर लिखूं कुछ भी लिख दूं, यहां लिख दिया चलो लेबर, ठीक है, ये लेबर लिख दिया। अब मान लो लैंड की मेरे पास दस हेक्टेयर जमीन है, इसको मैं बढ़ा ही नहीं रहा, ये इतनी कितनी है, लेबर मैं बढ़ा रहा हूं, पहले जीरो थी, फिर एक दो तीन चार पांच छह, ऐसे बढ़ती रही। तो मेरा जो टोटल प्रोडक्शन है वो किस सेंस में बढ़ता है, जीरो लेबर है तो जीरो ही होगा प्रोडक्शन, खाली जमीन पे तो हो नहीं सकता। अब इसकी स्पीड देखो, पहले दस हो गया, इमेजिनरी अपनी मर्जी से वैल्यू ले रहा हूं, फिर ये पच्चीस हो गया, तो पहले दस गैप था, फिर पंद्रह गैप और बढ़ गया, तो फास्ट स्पीड से बढ़ रहा है। अब और फालतू के लेबर रखूंगा तो ये स्पीड कम हो जाएगी, पच्चीस से पैंतीस पहुंच गई ना, और फालतू रखूंगा चालीस हो जाएगी, फिर एक और लेबर इस्तेमाल करिए तो चालीस ही अगर रह गई तो मुझे पता लगा कि इस फालतू के लेबर को यूज करने का कोई इस्तेमाल नहीं हुआ, मतलब कोई बेनिफिट नहीं हुआ, क्योंकि चौथी लेबर पे भी चालीस का प्रोडक्शन था, पांचवी लेबर पे भी चालीस का प्रोडक्शन था। ऐसा जिंदगी में होता है, जब तुम लेबर बढ़ाते रहते हो ना, पहले प्रोडक्शन बहुत फास्ट स्पीड से बढ़ता है, फिर उसकी स्पीड स्लो हो जाती है, फिर तुम देखते हो अच्छा एक और लेबर रख दी है मैंने लेकिन उसका कोई फायदा नहीं हुआ, तो ऐसा भी आता है सिचुएशन। और तुम और फालतू कर दोगे लेबर तो ये प्रोडक्शन कम भी हो जाएगा, थर्टी फाइव पे ही पहुंच जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों जो ये स्टेजेस हैं, इन स्टेजेस को, मतलब ये जो प्रोडक्शन के स्टेज है, मैं इसको तीन पार्ट में डिवाइड करूंगा। पहले एक बार मार्जिनल प्रोडक्ट कैलकुलेट कर लूं। ये एमपी क्या होता है, टीपी के बीच का डिफरेंस है, शुरू में कोई डिफरेंस नहीं है, जीरो, फिर दस में से जीरो गया दस, फिर पच्चीस में से दस गया पंद्रह, फिर पैंतीस में से पच्चीस गए दस, चालीस में से पैंतीस गए पांच, चालीस में से चालीस गए जीरो, पैंतीस में से चालीस गए तो माइनस पांच। इस बात को ध्यान रखना। तो यहां पर क्या पता लग रहा है मुझे, यहां पर यह पता लग रहा है कि यहां तक, इधर तक प्रोडक्शन बहुत फास्ट स्पीड से बढ़ रहा था, ठीक है, और इधर तक उसकी स्पीड स्लो हो गई और लास्ट में स्पीड फुस हो गई, मतलब गिरने लग गया प्रोडक्शन। तो इसको लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन का फेज वन बोलते हैं, इसको फेज टू बोलते हैं, इसको फेज थ्री बोलते हैं। तो लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन में तीन फेज है, यानी तीन स्टेज है जो हमें डिस्कस करनी है। अब यहां से एमपी का बिहेवियर देखो, एमपी की वैल्यू पहले डैश थी, फिर दस पंद्रह, फिर दस पांच, मतलब पहले एमपी बढ़ता है फिर कम होता है, फिर जीरो, फिर नेगेटिव। एमपी का दोस्तों यहां पर कर्व बनाया जाए तो एमपी कर्व इस तरीके का बनेगा। क्यों इस तरीके का क्यों बनेगा लव सर? भाई इसलिए बनेगा, पहले इसकी वैल्यू बढ़ रही है, फिर कम और फिर नेगेटिव भी हो गई, ठीक है। अगर टीपी का कर्व बोले कोई कैसा बनेगा, तो पहले बढ़ रहा है तब भी बढ़ रहा है, फिर गिर गया, नेगेटिव नहीं जा रहा ये, लेकिन पहले उसकी स्पीड तेज है फिर स्पीड स्लो हो गई। तो इसको कैसे बनाते हैं देखो, यहां बनाता हूं टीपी कर्व को, जिसकी स्पीड तेज होती है ऐसे बढ़ता है, फिर स्पीड स्लो होगी तो ऐसे बढ़ रहा है, मतलब बढ़ ही रहा है, पहले ऐसे घूम के बढ़ रहा था इंक्रीजिंग रेट से, फिर डिक्रीजिंग रेट से, फिर फॉल हो जाएगा। ये टीपी कर्व है। अगर टीपी और एमपी को मैं एक साथ बना दूं तो यहां बना देता हूं ये लो, तो लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन का डायग्राम क्रिएट हो जाएगा यहां से। देखो पहले इंक्रीजिंग रेट से, फिर डिक्रीजिंग से, फिर फॉल। जहां पर टीपी मैक्सिमम है वहां एमपी जीरो होगा, जहां से इसने रेट चेंज करी है वहां पर एमपी मैक्सिमम होगा, कहीं पे भी पॉइंट चेंज कर दूं, इस वाले पॉइंट पे एमपी मैक्सिमम होगा, यहां से मैं नीचे लेकर आया हूं पॉइंट, ठीक है। तो अब कलर चेंज कर देते हैं, तो एमपी पहले बढ़ रहा था, फिर एमपी जीरो, फिर नेगेटिव। ये बनाना नहीं सीखना आपको, कुछ नहीं करना, बस मैं दिखा रहा था ये डायग्राम ऐसे बन रहा है, ठीक है। इसमें अब एवरेज प्रोडक्ट का कर्व भी आता है, लेकिन पहले देख लो, इसको बोलते हैं फेज वन, जहां पे एमपी राइज कर रहा है और टीपी इंक्रीज कर रहा है इंक्रीजिंग रेट से, ये रहा है टीपी इंक्रीज कर रहा है इंक्रीजिंग रेट से और एमपी राइज कर रहा है। ये है फेज टू, जहां पर एमपी फॉल कर रहा है बट रिमेन्स पॉजिटिव, पॉजिटिव ही है, ठीक है, और टीपी इंक्रीज कर रहा है डिक्रीजिंग रेट से। ये है फेज थ्री, जहां पर एमपी नेगेटिव हो गया और टीपी का गिरना शुरू हो गया। तो तीनों फेज के बारे में आपसे पूछ सकता है। और यहां पर एक रोमांचक चीज, एवरेज प्रोडक्ट भी कैलकुलेट कर लो भाई, जब छोड़ दिया तो उसको क्यों छोड़ दिया। एपी, एपी कैसे कैलकुलेट होता है? एपी मीन की तरह लगा लो तुम, कि कोई किसी का मीन निकाल रहे हो, एवरेज टोटल प्रोडक्ट को वेरिएबल फैक्टर से डिवाइड कर देना, एपी मिल जाएगा। तो टोटल प्रोडक्ट ये रहा, वेरिएबल फैक्टर कौन है? लेबर है, तो जीरो अपॉन जीरो डैश है अभी, दस बटा एक दस है, पच्चीस बटा दो साढ़े बारह मतलब ट्वेल्व पॉइंट फाइव, पैंतीस बटा तीन, पैंतीस बटा तीन क्या होगा? Eleven point something, eleven point six seven मान लो, चालीस बटा चार दस है, चालीस बटा पांच आठ है, पैंतीस बटा छह फाइव पॉइंट समथिंग है, फाइव पॉइंट नाइन मान लो, ठीक है, फाइव पॉइंट एट मान लो यार, ठीक है। तो ये वैल्यूज आई हैं। एपी का बिहेवियर पता लगता है, एपी की वैल्यू दस साढ़े बारह बढ़ी, फिर इसकी वैल्यू ग्यारह दस आठ पांच कम हुई। एपी पहले बढ़ता है फिर कम होता है, लेकिन एवरेज वैल्यू कभी नेगेटिव नहीं होती, तो एपी कभी नेगेटिव नहीं होता। एपी कर्व कहां बनाऊं? एपी कर्व यहां बनाऊंगा, ठीक है, हरे रंग से। ये एपी कर्व है दोस्तों। हाँ ना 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 ना, एपी कर्व ये नहीं है, ये एपी कर्व है, नेगेटिव नहीं होता ना। तो अब कैसे एपी कर्व है देखो, पहले ये बढ़ रहा है फिर ये कम हो रहा है, एपी। अब जब भी कोई डायग्राम बनाओगे तो एक्स एक्सिस पे इस चैप्टर में हमेशा लिखोगे वेरिएबल फैक्टर की वैल्यू यानी लेबर की वैल्यू।
वाई एक्सिस पे वो लिखोगे जिसका कर्व बना रहे हो, एपी बना रहे हो एपी लिख दो। अब कितना सारा पेज भर दिया तुम्हारे सामने, तुम कहोगे सर इतना सारा कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन कर दिया, पेपर में क्या आएगा? पेपर में ये पूछाएगा जब एमपी की वैल्यू जीरो होती है तो टीपी की वैल्यू कितनी होती है। तो देखो जब एमपी की वैल्यू जीरो होती है तो टीपी की वैल्यू चालीस है, और चालीस से ज्यादा कहीं पर भी नहीं है, चाहे उसके बराबर है। तो जब एमपी जीरो होता है, ये रहा, तो टीपी अपने आप में मैक्सिमम होता है। अगला क्वेश्चन, जब एमपी नेगेटिव हो जाता है तो टीपी के साथ क्या होता है? टीपी स्टार्ट्स फॉलिंग। ऐसे क्वेश्चन आएंगे। एमपी और एपी में भी रिश्ता है, वो भी आएगा, ठीक है। सब कुछ बता रहा हूं आपको एक एक करके। तो आगे डिस्कस करते हैं। स्टेज वन की बात हो रही है, स्टेज वन यानी इस वाली स्टेज की बात हो रही है, इस वाली। यहां पर एमपी राइज कर रहा है और टीपी इंक्रीज कर रहा है इंक्रीजिंग रेट से, तो इसकी बात कर लो। स्टेज ऑफ इंक्रीजिंग रिटर्न्स इसको बोलते हैं, नाम है सबके अलग अलग, देख लो वापस। इसको स्टेज ऑफ इंक्रीजिंग रिटर्न बोलते हैं, इसको स्टेज ऑफ डिक्रीजिंग रिटर्न बोलते हैं, इसको स्टेज ऑफ नेगेटिव रिटर्न बोलते हैं। ये सारे के सारे नाम एमपी के ऊपर रखे हैं। एमपी बढ़ रहा है तो इंक्रीजिंग रिटर्न, एमपी कम हो रहा है डिमिनिशिंग या डिक्रीजिंग रिटर्न, एमपी नेगेटिव हो गया तो नेगेटिव रिटर्न्स। तीनों स्टेज के अलग अलग नाम है, ठीक है जी। और ये स्टेज आपको कहां दिखाई देती है, बताई दी है मैंने, जहां पर इधर एमपी राइज करता है और टीपी फॉल्स, फॉल नहीं करेगा, टीपी राइज करेगा इंक्रीजिंग रेट से, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। दूसरा, इसको लॉ ऑफ इंक्रीजिंग रिटर्न्स भी बोलते हैं। अब ये कब होता है, जब कंपनी के अंदर स्पेशलाइजेशन का लेवल चल पड़ा है ना, यानी लेबर बढ़े जा रही है तो फायदा हो रहा है कंपनी को इस चीज का। दूसरा स्टेज टू है ये, इसको डिमिनिशिंग रिटर्न बोलते हैं। और ये तब होता है, ये कब होता है, जब एमपी गिर रहा होता है लेकिन नेगेटिव नहीं होता, फॉल्स बट रिमेन पॉजिटिव, तब की बात हो रही है भाई ये, समझ रहे हो। और यहां पर टीपी इंक्रीज करता है लेकिन डिक्रीजिंग रेट से। बना के दिखा दूं क्या, देख लो यार। ये मान लो टीपी कर्व है, नीचे बना रहा हूं एमपी कर्व, यहाँ मैक्सिमम है ना, यहाँ से शुरू करेंगे तो ये ये वाली स्टेज टू है, ठीक है। अच्छा एक बात बताऊं आपको, बीच में बतानी पड़ेगी मुझे, ये जो पॉइंट है इसको इन्फ्लेक्शन पॉइंट बोलते हैं, inflex inflection point. Inflection point वो पॉइंट होता है जहां पर टीपी इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज होना बंद कर देता है, या फिर जहां पर एमपी मैक्सिमम है उसको भी इन्फ्लेक्शन पॉइंट बोल दो तुम, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगला नेगेटिव रिटर्न्स वो फेज है लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन का, जहां पर बेचारा एमपी ही नेगेटिव हो गया और टीपी फॉल होना शुरू हो गया, ठीक है। ये तीनों जान लो। इसके साथ साथ मैं आपको एपी और एमपी के बीच का रिश्ता बताता हूं। ये एपी है ना, तो एमपी ऐसा जाएगा, ये एपी है तो एमपी ऐसा जाएगा। तो एमपी और एपी एक दूसरे के बराबर तब होते हैं जब एपी मैक्सिमम होता है, और जब एपी राइज करता है तो एमपी की वैल्यू उससे बड़ी होती है। कैसे बड़ी है देख लो, इसके ऊपर ही है हरा रंग का कर्व, ठीक है। और जब एपी फॉल हो रहा होता है तो एमपी की वैल्यू उससे छोटी हो जाती है। ये कुछ रिश्ते हैं जो ध्यान रखने हैं। अब इन तीनों कर्व को भी एक साथ बना ही सकते थे। इसके ऊपर अगर तुम आ, वो कर्व बना दो लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन का, तो तीनों के बीच में रिश्ता हो जाएगा, हो ही जाएगा, ठीक है ना। देखो बना के दिखाता हूँ, बुक में बनाया होगा। ये टीपी, आपको मतलब इतने जानने नहीं है यार। अब यहाँ पर इधर कहीं ये एमपी, एपी बीच में घुसाना है, कैसे घुसा, ये टीपी था सॉरी, कैसे घुसाओगे एपी को बीच में? एपी कर्व ऐसे ले आओ, गिरता नहीं है, सिंपल सी बात, ठीक है। तो तीनों कर्व इकट्ठे ही बन जाते हैं, इनके रिश्ते भी आपस में है। अब आते हैं जी रिटर्न्स टू स्केल। ये law of returns to scale long run का लॉ होता है, सिर्फ लॉन्ग रन में काम करता है, शॉर्ट रन प्रोडक्शन फंक्शन नहीं होता। लॉन्ग रन लॉ बोल लो या लॉन्ग रन प्रोडक्शन फंक्शन बोल लो इसको। प्रोडक्शन मैं ऐसे लिख रहा हूं इस बार, फंक्शन ऐसे लिख रहा हूं। अब इस लॉ में भी तीन स्टेज होती है, बट ये बोलता है लॉ कि सारे फैक्टर को बदल दो तो टोटल प्रोडक्शन बदल जाता है। पहले वाला क्या बोल रहा था, कह रहा है किसी एक को फिक्स रखो, फिर फैक्टर को बदलोगे तो प्रोडक्शन बदल जाएगा। ऑब्वियसली बदलता है, लेकिन सारे फैक्टर को बदलोगे तो भी तो प्रोडक्शन बदलता है। अच्छा कैसे बदलता है वो देख लो, इधर देखो, हम मान लेते हैं हमारे पास दो ही फैक्टर है, लेबर और कैपिटल, दैट्स इट। इसकी वजह से आउटपुट बदलेगा। हमारे पास मान लो दो ही फैक्टर है, लेबर और कैपिटल, इसकी वजह से आउटपुट बदलेगा। हमारे पास मान लो दो ही फैक्टर है, लेबर और कैपिटल, इसकी वजह से आउटपुट बदलेगा। तीन टेबल बना रहा हूं भाई, ठीक है, तीनों में ध्यान देना है। मान लो लेबर 100 यूज की थी, कैपिटल भी 100 यूज की थी, हमारा आउटपुट 1000 था, यानी लेबर 100 कैपिटल 100 आउटपुट 1000, लेबर 100 कैपिटल 100 आउटपुट 1000। और अब हम मान लो अपने फैक्टर्स को डबल कर देते हैं, मान लो लेबर को और कैपिटल को डबल कर दिया, दोनों को डबल कर दिया, डबल कर दिया जी, 100 से 200 कर दिया। तो लेबर बढ़ाई है, कैपिटल बढ़ाई है, मतलब सारे फैक्टर वेरिएबल है, लॉन्ग रन की बात हो रही है, तो प्रोडक्शन बदलेगा यानी बढ़ेगा। तो जब हमने फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को जिस रेशियो में बढ़ाया है, जिस प्रोपोर्शन में बढ़ाया है, डबल किया है ना, तो हमारा आउटपुट क्या डबल हो जाएगा? ये नहीं पता, डबल भी हो सकता है, डबल से ज्यादा भी, डबल से कम भी। तो असलियत में इमेजिनेशन की फिगर लेता हूं, हमारा आउटपुट डबल 1000 से 2000 भी हो सकता था।
ये क्या लिखूं, और उससे ज्यादा भी हो सकता था, मान लो तीन हजार भी हो सकता था, हजार से तीन हजार हुआ, हजार से वो दो हजार भी हो सकता था और हजार से वो पंद्रह सौ भी हो सकता था। मतलब जिस रेशो में हमने अपने वेरिएबल फैक्टर्स को इंक्रीज किया हमारा आउटपुट उससे इंक्रीज ज्यादा बढ़ सकता था, या जिस रेशो में हमने अपने वेरिएबल फैक्टर को इंक्रीज किया उसी रेशो में आउटपुट भी बढ़ सकता था। लेकिन ऐसा भी हो सकता था जिस रेशो में हमारे लेबर और कैपिटल बढ़े हैं उससे कम रेशो भी आउटपुट बढ़ सकता था, यानी आउटपुट तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। इसको बोलते हैं ये वाली, मतलब ये है हमारे constant returns to scale, CRS, यानी ये कांस्टेंट रिटर्न्स टू स्केल वो सिचुएशन होती है जब हम आउटपुट को जिस रेशो में बढ़ाते, फैक्टर ऑफ इनपुट को जिस रेशो में बढ़ाते हैं तो आउटपुट भी उसी रेशो में बढ़ता है। लेकिन अगर उससे ज्यादा रेशो में बढ़ जाए तो वो इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल है, अगर उससे कम रेशो में बढ़े तो वो डिक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल है। अगर इनके लिए मैं मार्जिनल प्रोडक्ट बनाऊं तो ये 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 स्टेज वन इंक्रीजिंग रिटर्न, ये कांस्टेंट रिटर्न और ये डिमिनिशिंग रिटर्न। ये डायग्राम भी है इसका। तो ये लॉन्ग रन प्रोडक्शन फंक्शन है भाई। लॉन्ग रन प्रोडक्शन फंक्शन को law of returns to scale भी बोलते हैं, बस ये ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन आने के चांस है, बस ध्यान रखना इस चीज को। आगे बढ़ते हैं तो प्रोडक्शन ऑप्टिमाइजेशन की बात होती है। प्रोडक्शन ऑप्टिमाइजेशन को हम बोलते हैं प्रोड्यूसर का इक्विलिब्रियम, प्रोड्यूसर का इक्विलिब्रियम। जैसे कंज्यूमर इक्विलिब्रियम में बजट लाइन होती थी, यहां प्रोड्यूसर के बजट के लिए ये मान लो हम डायग्राम बनाएंगे, यहां पर एक ये ए बी, ये आइसो कॉस्ट लाइन है, ठीक है। जैसे कंज्यूमर के लिए इंडिफरेंस कर्व होता था, यहां पर आइसोक्वांट कर्व है। ये मान लो आइसोक्वांट, ये मान लो आइसोक्वांट, ये मान लो आइसोक्वांट। तो एक ही डायग्राम पे हमने तीन आइसोक्वांट बना दिए, I one, I two, I three, ठीक है। तो दोस्तों यहां पर ये जो पॉइंट है ई पॉइंट, ये प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम पॉइंट है, ये वाला पॉइंट, यहां पर प्रोडक्शन ऑप्टिमाइज हो रहा है। यानी यहां पर अगर हम बात करें तो वो इतनी तो लेबर यूज करेगा और इतनी कैपिटल यूज करेगा, मतलब यहां पर फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन लिखे हैं इधर भी और इधर भी। ये क्या कर दिया सर आपने, मतलब क्या बनाया है ये समझ लो जरा आप। देखो आइसोक्वांट के बारे में पहले समझो। जैसे इंडिफरेंस कर्व कंजम्पशन के बहुत सारे कॉम्बिनेशन दिखाता है, आइसोक्वांट ऐसे ही आइसोक्वांट प्रोडक्शन के बहुत सारे कॉम्बिनेशन दिखाता है। आइसोक्वांट बिल्कुल इंडिफरेंस कर्व की तरह समझना इसको, बस जहां जहां इंडिफरेंस कर्व में कंजम्पशन लिखा होता है, आइसोक्वांट में वहां वहां प्रोडक्शन लिखा होता है, ठीक है। तो ये बोलता है इसके ऊपर जितने भी पॉइंट है वो ये बता रहे हैं कि सब same level of output produce करेंगे, मतलब 100 यूनिट का प्रोडक्शन मान लो तो सारे पॉइंट 100 यूनिट का प्रोडक्शन बता रहे हैं। बस ये बता रहे हैं कि लेबर और कैपिटल के कॉम्बिनेशन अलग हो जाएंगे, यानी कोई बोलता है 10 लेबर प्लस 10 कैपिटल यूज करके 100 का प्रोडक्शन हो जाएगा, कोई बोलता है 12 लेबर प्लस 8 कैपिटल यूज करके 100 का प्रोडक्शन हो जाएगा। मतलब अलग अलग लेबर और कैपिटल के कॉम्बिनेशन दिखा रहा है और बोल रहा है कि प्रोडक्शन का लेवल सेम होगा। ऐसे ही जितना ऊंचा आइसोक्वांट होता है उतनी ही ज्यादा आउटपुट की वैल्यू शो करता है वो इंडिफरेंस कर्व वाली फीचर है। यहां पर इसका स्लोप का नाम है marginal rate of technical substitution, बस ये ध्यान रख लेना। जैसे इंडिफरेंस कर्व के स्लोप का नाम होता है एमआरएस, इसके स्लोप का नाम है एमआरटीएस, ठीक है। और जैसे ये येलो वाली आइसोकॉस्ट लाइन है, इसका स्लोप होता है price of labour upon price of capital, यानी प्राइस ऑफ लेबर वेज है और प्राइस ऑफ कैपिटल इंटरेस्ट है, ऐसा मान सकते हो आप, ठीक है। तो जब प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम में होता है तो ये दोनों रेशियो एक दूसरे के बराबर होती हैं, यानी slope of isoquant must be equal to slope of isocost line. Iso का मतलब सिंगल होता है, वैसे आइसो का मतलब इतना मत जानो, बस ये डायग्राम आपको जानना जरूरी था भाई, बड़ा इंपॉर्टेंट है। प्रोडक्शन का यहाँ पर ऑप्टिमाइजेशन होता है, कुछ बातें जो आपको ध्यान रखनी है। प्रोड्यूसर को इक्विलिब्रियम तब होता है जब वो अपना आउटपुट मैक्सिमाइज करे या कॉस्ट मिनिमाइज करे। तो यहां पर वो पॉइंट इसको अचीव हो रहा है ई पॉइंट पे, और आईसी टू पे हो रहा है, और आईसी आईसी नहीं आईक्यू आइसोक्वांट होता है ना, और आईक्यू थ्री उसके लिए अटेनेबल नहीं है, उसकी कॉस्ट से बाहर जा रहा है, मतलब जो उसका बजट है उससे बाहर जा रहा है पॉइंट। तो यहां पर दोस्तों प्रोडक्शन फंक्शन के सारे कॉन्सेप्ट हो जाते हैं। अब हमें कूदना है कॉस्ट के कॉन्सेप्ट पे। कॉस्ट वाला chapter is also important, right. तो कॉस्ट के कॉन्सेप्ट पे आते हैं। एक बार ये टाइप्स ऑफ कॉस्ट लिखी हुई है, आप इनका नाम पढ़ेंगे, फिर मैं एक एक चीज एक्सप्लेन करूंगा। तो मोटे मोटे तौर पे हमें ये टाइप्स ऑफ कॉस्ट कर रहे हो चलनी है, और मैं दोस्तों एक एक वैरायटी की जो कैटेगराइज कर रखी है यहाँ पर उसको क्रिस्टल क्लियर करता हूं आपको नाम से। तो पहले पे अकाउंटिंग कॉस्ट और इकोनॉमिक कॉस्ट है, इसके लिए अलग से हमने टॉपिक डाल दिया है, और यहां पर बताऊंगा आपको। पहले ये समझो कि एक कंपनी जो खर्चा करती है अपने प्रोडक्शन के ऊपर और उसको अकाउंट में रिकॉर्ड कर रही है, तो वो सारा खर्चा एक्सप्लिसिट कॉस्ट होता है। कंपनी ने बहुत सारे खर्चे ऐसे भी किए हैं जो रिकॉर्ड नहीं कर पाई अपने अकाउंट के अंदर, उन सभी खर्चों को बोलते हैं इंप्लिसिट कॉस्ट। इनके सिर्फ आइडिया होते हैं, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं होती, ठीक है। और इन दोनों खर्चों को ऐड कर दोगे तो तुम्हारे पास जो कॉस्ट आएगी उसको बोलेंगे दोस्तों इकोनॉमिक कॉस्ट। इकोनॉमिक कॉस्ट कवर होती है यहां से कि क्या होती है, sum total of explicit cost and implicit cost. Explicit cost एक फर्म का वो कॉस्ट है जो अकाउंट में रिकॉर्ड हो रहा है, ये अकाउंट में रिकॉर्ड नहीं होता। ये फर्म का अपना खर्चा होता है, ये ऑनर के अपने रिसोर्सेज का खर्चा हो सकता है। जैसे कि एक बंदे ने अपने घर पे दुकान खोल ली, तो जो घर पे जो स्पेस उसने इस्तेमाल किया है उसका किराया उसने कहीं पर भी रिकॉर्ड नहीं किया, क्योंकि किसी और को वो दुकान देता खोलने के लिए तो किराया लेता ना, लेकिन ऑनर ने अपने घर से रिसोर्स लगा दिए, वो रिकॉर्ड नहीं किया, तो वो किराया इंप्लिसिट कॉस्ट कहलाएगा। तो ऐसे कुछ खर्चे हैं जो ओनर अपनी जेब से लगा देता है लेकिन अपनी कंपनी के अकाउंट्स में उसको रिकॉर्ड नहीं करता। अब जो एक्सप्लिसिट कॉस्ट है दोस्तों, इसको ही बोलते हैं अकाउंटिंग कॉस्ट। तो हर एक खर्चा जो अकाउंट में रिकॉर्ड किया जा रहा है वो अकाउंटिंग कॉस्ट है। एक कंपनी को प्रॉफिट अर्न करना है तो इट मस्ट बी कवर्ड, तो ये कवर होनी चाहिए, cover, it must be covered to earn profit, यानी इससे ज्यादा अपना प्राइस रखना चाहिए। यानी मान लो तुम जो सामान बना रहे हो उसकी इकोनॉमी कॉस्ट दस रुपए है, तो आप उसका प्राइस दस से ज्यादा रखो, ग्यारह बारह तेरह जो रखना है वो रखो। पहली कैटेगरी ये थी। दूसरी कैटेगरी में लिखा है outlay cost and opportunity cost. Outlay cost normal cost ही है जो फर्म खर्चा कर रही है किसी भी चीज पे, किसी भी चीज पे जो खर्चा कर रही है फर्म का एक्चुअल एक्सपेंडिचर। अब यार कॉस्ट का मतलब एक्सपेंडिचर ही होता है, खर्चा ही होता है, मोटे मोटे तौर पे ध्यान रखो। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट थोड़ा डिफरेंट कॉन्सेप्ट है, ये कोई ऐसा खर्चा नहीं है जो तुम रिकॉर्ड भी कर पाओगे या फिर ध्यान भी दे पाओगे, इसको ध्यान जरूर देना। अगर तुम्हारे पास जिंदगी में दो ऑप्शन है, दोनों में से तुमने अगर एक ऑप्शन सेलेक्ट किया है तो जो ऑप्शन आपने सेलेक्ट नहीं किया ना उसकी कॉस्ट अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है। मान लो कि आपके पास एक नौकरी है जिसमें आप पांच हजार रुपए कमाओगे पर डे, एक दूसरी नौकरी है जिसमें आप चार हजार रुपए कमाओगे पर डे। अगर आपने ये चूज किया तो ये चूज नहीं किया ना, तो इसको पाने की भी अपॉर्चुनिटी थी तुम्हारे पास, तो इसकी जो वैल्यू है उसको अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बोलेंगे। दोबारा समझो, एक प्रोड्यूसर के पास दो ऑप्शन है कि वो अपने सारे रिसोर्स को इस्तेमाल करके या तो एक कार प्रोडक्शन कर ले, एक कार बना ले, या बनाए पचास कंप्यूटर। यार कुछ ना कुछ तो बनाएगा ही वो। अगर उसने पचास कंप्यूटर बनाए तो क्या नहीं बनाया, एक कार। तो एक कार की वैल्यू उसकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है। अगर उसने एक कार बनाई तो क्या नहीं बनाया, पचास कंप्यूटर। मतलब जिस चीज को वो पा सकता था उसकी अपॉर्चुनिटी की वैल्यू अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होती है। तो बेसिकली इसके बारे में बात कहता करो तो it is the value of next best alternative use of a resource. कोई भी रिसोर्स का नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव यूज था, या वैल्यू ऑफ सेक्रीफाइस, जो तुमने सेक्रीफाइस कर दिया, फोरगोन कर दिया, वर्ड यूज होता है यहां पर फोरगोन या सेक्रीफाइस, जहां पर भी वर्ड मिले समझ लेना इसके बारे में बात हो रही होगी। जो तुम पा सकते थे तुमने नहीं पाया, उसकी वैल्यू अपॉर्चुनिटी कॉस्ट। ठीक है जी। अगला, जब एमसीक्यू आएंगे ना तब ज्यादा ज्ञान होगा इसके बारे में। डायरेक्ट और ट्रेसेबल कॉस्ट एक अलग से होती है, इनडायरेक्ट और नॉन ट्रेसेबल कॉस्ट अलग से होती है। ऐसे खर्चे जिसका प्रोडक्शन से लिंक बिठा सके कंपनी, जिन खर्चों को अपने प्रोडक्शन से लिंक कर सके उन सभी खर्चों को बोलते हैं डायरेक्ट खर्चे हैं, ट्रेसेबल कॉस्ट है, और मतलब पर यूनिट कॉस्ट इनकी कैलकुलेट हो सकती है।
एवरेज कॉस्ट कैलकुलेट हो सकती है। और ऐसे खर्चे जिनकी पर यूनिट कॉस्ट कैलकुलेट ना हो, यानी जिनका प्रोडक्शन से लिंक ना बिठा सको, वो सारे खर्चे नॉन ट्रेसेबल खर्चे होते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, असली में एग्जांपल कुछ भी हो सकता है, ठीक है। आते हैं, एग्जांपल नहीं आएगा। अगला historical cost and replacement cost. यार पास्ट के अंदर जो तुमने खर्चा किया था एसेट्स को खरीदने के लिए, पास्ट के अंदर जो एसेट्स खरीदने के लिए एक्सपेंडिचर किया था, मशीन खरीदने के लिए खर्चा किया था, पहले कभी किया होगा एक्वायर करने के लिए एसेट्स को, वो सारा खर्चा हिस्टोरिकल कॉस्ट है। लेकिन रिप्लेसमेंट कॉस्ट है कि इसको रिप्लेस करने पे जो खर्चा आएगा, न्यू एसेट्स खरीदने में जो खर्चा आएगा, वो रिप्लेसमेंट कॉस्ट है, ठीक है जी। अगला प्राइवेट कॉस्ट, वही एक्चुअल एक्सपेंडिचर है फर्म का, टोटल कॉस्ट बोल दो, टोटल कॉस्ट नहीं बोलेंगे, एक्चुअल एक्सपेंडिचर ही बोलेंगे या एक्चुअल कॉस्ट बोलो। जितना भी फर्म ने खर्चा किया है किसी सामान को बनाने में वो सब प्राइवेट कॉस्ट है, लेकिन उस सामान को बनाने के बाद जो सोसाइटी को नुकसान हुआ वो सोशल कॉस्ट है। एक फैक्ट्री प्रोडक्शन तो कर देती है, बताती है कि मेरा पांच करोड़ रुपए खर्चा आ गया, लेकिन उस फैक्ट्री की वजह से जो समाज के अंदर पॉल्यूशन फैला है ना, लोग जो बीमार हुए हैं, वो कॉस्ट समाज ने अफोर्ड की है, तो वो कॉस्ट सोशल कॉस्ट होती है। तो any cost afford by society in terms of pollution या एनी अदर थिंग, वो सब कॉस्ट सोशल कॉस्ट होती है, जाननी बहुत जरूरी है भाई, ठीक है। आगे बढ़ जाओ जी। फिक्स्ड कॉस्ट और वेरिएबल कॉस्ट क्या होती है? फिक्स्ड कॉस्ट वो कॉस्ट होती है जो सिर्फ शॉर्ट रन में रहेगी, पहली बात तो लॉन्ग रन में उसका कोई लेना देना नहीं है। जो फिक्स्ड फैक्टर of Production के ऊपर खर्चा होगा, फिक्स्ड फैक्टर के ऊपर जो भी खर्चा किया है, फैक्टर दो होते हैं ना, वेरिएबल फैक्टर और फिक्स्ड फैक्टर। फिक्स्ड फैक्टर वो जिसको आप बदल नहीं रहे, तो उसके ऊपर जो भी खर्चा कर रहे हो सारा खर्चा फिक्स्ड कॉस्ट होता है। इसका प्रोडक्शन से कोई रिलेशन नहीं होता, not related with output. Output इसका प्रोडक्शन से रिलेशन नहीं होता, मतलब ये खर्चे बेसिक खर्चे होते ही होते हैं। लैंड खरीदना फिक्स्ड कॉस्ट है, मशीन खरीदना फिक्स्ड कॉस्ट है, लेकिन जब प्रोडक्शन करने के लिए तुम्हें खर्चा चाहिए, रॉ मटेरियल ज्यादा से ज्यादा चाहिए, वो सारे खर्चे वेरिएबल कॉस्ट है। तो वेरिएबल कॉस्ट वो खर्चे होते हैं जो शॉर्ट रन में भी होंगे और लॉन्ग रन में भी होंगे। लॉन्ग रन, शॉर्ट रन, ये जो भी वेरिएबल फैक्टर पे खर्चा कर रहे हैं वो सारा खर्चा वेरिएबल कॉस्ट है, क्योंकि फिक्स्ड फैक्टर शॉर्ट रन में होते हैं, लॉन्ग रन में तो होते ही नहीं, तो इसलिए फिक्स्ड कॉस्ट लॉन्ग रन में नहीं होती, क्योंकि लॉन्ग रन में सारे फैक्टर वेरिएबल होते हैं ना, यानी लॉन्ग रन कहते ही उसको है जहां पर सारे फैक्टर वेरिएबल हो। Okay guys, next cost function. Cost function topic है यार। अच्छा एक चीज और यहाँ पर इंक्रीमेंटल कॉस्ट और संक कॉस्ट रह गई थी, हाँ मुझे ध्यान आ गया। जो मार्जिनल कॉस्ट होती है वो इंक्रीमेंटल कॉस्ट होती है, मतलब एक चीज ज्यादा प्रोड्यूस करने के ऊपर जो खर्चा आता है वो मार्जिनल कॉस्ट है। और संक कॉस्ट है जो डूब गई, जिसको रिकवर नहीं कर सकते, any cost which can not be recovered. यानी ऐसा क्या है जो डूब गया और रिकवर नहीं हो सकता? भाई जो तुमने एडवर्टीजमेंट पे पैसा खर्चा किया है, एडवर्टाइजिंग पे, अब तुम्हारा सामान बिके या ना बिके ये वापस नहीं आ सकता। मशीन पे खर्चा किया है ना, तो मशीन वापस बेच दो तो कुछ तो रिकवर हो सकता है, एडवर्टीजमेंट पे खर्चा कभी रिकवर नहीं हो सकता। जो तुमने रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे खर्चा कर दिया इनोवेशन करवाने के लिए, एक्सपेरिमेंट करवाने के लिए, वो वापस नहीं आ सकता, तो वो खर्चे तुम्हारे संक कॉस्ट होते हैं। मैं देख ही रहा था कुछ ना कुछ मिस ना हो गया हो, तो ठीक है, ओके रिपोर्ट है। कॉस्ट फंक्शन, कॉस्ट और आउटपुट के बीच का जो रिश्ता होता है उसको बोलते हैं कॉस्ट फंक्शन। तो ये भी एक रिलेशन है, आ, इसको लिख दो, it is a relationship between cost and output. तो कैसे इसको लिखेंगे हम? Quantity is the function of cost, ये आउटपुट है, ये कॉस्ट है, इनके बीच में कोई भी रिश्ता है उसको बोलेंगे cost function. That's it, easy चीज है। आगे कुछ शॉर्ट रन कॉस्ट होती है, कुछ लॉन्ग रन कॉस्ट होती है। Long run cost, long run cost वो कॉस्ट है जो लॉन्ग रन में खर्च हुई है, मतलब जहां पर कोई भी फैक्टर वेरिएबल नहीं था। शॉर्ट रन कॉस्ट वो है जहां पर कुछ ना कुछ फैक्टर वेरिएबल भी थे और कुछ फिक्स्ड भी थे, बेसिकली फिक्स्ड होने जरूरी है। तो यहाँ पर कर्व जरूर देखेंगे यार, ये तीन है, टोटल, फिक्स्ड और वेरिएबल। यानी अगर मैं जितनी भी मेरी फिक्स्ड कॉस्ट है उसको टोटल कर दूं तो लिखूंगा ऐसे टोटल फिक्स्ड कॉस्ट। जितनी भी वेरिएबल कॉस्ट है उसको अगर टोटल कर दूं तो लिखूंगा टोटल वेरिएबल कॉस्ट, टीएफसी टीवीसी, ये टोटल फिक्स कॉस्ट, ये टोटल वेरिएबल कॉस्ट, इन दोनों को प्लस कर दिया तो मेरे पास आ जाएगी टोटल कॉस्ट। ठीक है, अगर मैं टोटल कॉस्ट को आउटपुट से डिवाइड कर दूं तो मेरे को मिलेगी एवरेज कॉस्ट। अगर मैं टोटल फिक्स कॉस्ट को आउटपुट से डिवाइड कर दूं तो मेरे को मिलेगी एवरेज फिक्स कॉस्ट। और अगर मैं टोटल वेरिएबल कॉस्ट को आउटपुट से डिवाइड कर दूं तो मेरे को मिलेगी एवरेज वेरिएबल कॉस्ट। इस बात को ध्यान रखना है, फॉर्मूलाज एक दूसरे को कैलकुलेट करने के। यहाँ पर बीच में एक चीज रह गई, मार्जिनल कॉस्ट। ये क्या होती है? शॉर्ट रन के अंदर बेसिकली ये आप कैलकुलेट कर सकते हो TVC N minus TVC N minus one, अभी कैलकुलेट भी करके दिखा दूंगा, या फिर delta TVC upon delta Q. लेकिन लॉन्ग रन में ये टीवीसी के का नाम टीसी हो जाता है, ठीक है, लेकिन शॉर्ट रन में लिख रहा था अभी तो। अब इनके कर्व वगैरह भी करने हैं, तो भैया टीसी कर्व शॉर्ट रन में कैसा दिखता है ये देख लेंगे, फिर टीएफसी कैसा दिखता है ये देख लेंगे, फिर टीवीसी कैसा दिखता है ये देख लेंगे। टीवीसी बताता हूँ, पहले डिक्रीजिंग रेट से बढ़ता है फिर इंक्रीजिंग से। टीएफसी कांस्टेंट होता है और टीसी इन दोनों कर्व का टोटल होता है, तो ये टीएफसी है, ये टीवीसी है, तो इन दोनों को जोड़ के सफेद रंग का कर्व बनाऊंगा, वो यहां से शुरू होगा, ये टीसी है, तो टीसी और टीवीसी दोनों की शेप लगभग सेम सी होती है, बट टीवीसी जीरो से शुरू होता है, ये वाई एक्सिस के किसी इंटरसेप्ट से शुरू होता है शॉर्ट रन में। अब एसी कर्व यू शेप्ड होता है, पहले फॉल फिर राइज। एवीसी ये भी ऐसा ही होता है, ठीक है। एएफसी ये फॉल होता रहता है, सिर्फ रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होता है, ये सिर्फ फॉल होता रहता है एएफसी के बारे में। अब बोलोगे ये दोनों कर्व क्या है, बिल्कुल सेम है? बिल्कुल सेम नहीं है, रिलेशन बताऊंगा। एमसी कर्व, एमसी कर्व भी यू शेप होता है भाई, ऐसा शॉर्ट रन में ऐसे होते हैं, लॉन्ग रन में अपना रूप बदल लेते हैं, लॉन्ग रन की कहानी अलग है। तो भाई अब इनके आपस में रिश्ते बता दूं, ये सब कर्व के नाम तो हमने कर ही लिए हैं, रिलेशनशिप देख लो एसी और एमसी में बताता हूं। ये मान लो एवरेज कॉस्ट है, तो बोलते हैं मार्जिनल कॉस्ट एवरेज कॉस्ट को उसके मिनिमम पॉइंट पर कट करती है। ये हरा एमसी है, सफेद एसी है। अब देखो मान लो ये एसी है तो एवीसी इसके नीचे से निकलेगा, दोनों सेम होते हैं ना यू शेप। देखो ये एसी ये एवीसी, पर क्या होता है एसी बड़ा होता है, क्योंकि फॉर्मूला होता है AC is equal to AFC plus AVC. कैसे बना फॉर्मूला ये? ये फॉर्मूला इससे ही बना है, ये एसी का भाई, ये एएफसी का, ये एवीसी का, लिख दिया यहाँ पर, ठीक है। तो देख लेते हैं भाई, ये एमसी है और ये एसी है, तो अगर एवीसी बनाऊंगा तो ऐसा बनेगा। मिटाता हूं इसको, साफ करते हैं थोड़ा ऐसा। क्या किया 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 क्या किया, हाँ जी ऐसा। क्या है, जो हरे और सफेद रंग के बीच का गैप है ना, पहले ज्यादा था फिर कम होता चला गया। तो इन दोनों के बीच का जो गैप होता है, ऊपर लिखा है ये एसी, नीचे लिखा है एवीसी, इन दोनों के बीच का जो गैप होता है दोस्तों उसको बोलते हैं एएफसी। और एएफसी की वैल्यू देखो पीछे हमेशा कम होती रहती है, तो ये गैप कम होता रहता है। और एमसी कर्व येलो कलर का इन दोनों को इनके मिनिमम पॉइंट पर कट करके जाएगा, ये एमसी कर्व है, ये बात ध्यान रखो। और एमसी और एसी में रिश्ता क्या होता है, ये रहा, एमसी एसी को इसके मिनिमम पॉइंट पर कट करता है। दूसरा, जब एसी फॉल हो रहा होता है तो एमसी की वैल्यू उससे नीचे होती है, और जैसे ही एसी राइज होता है तो एमसी की वैल्यू उससे ज्यादा हो जाती है। ये रिश्ते हैं भाई, ये रिश्ते ध्यान रखना, यहां से भी क्वेश्चन बनता है। और एमसी और एवीसी में भी सेम रिश्ता है, बस एसी का नाम एवीसी कर दो तब भी काम हो जाएगा तुम्हारा। इतनी प्रैक्टिस करने के लिए नहीं बोलूंगा, एमसीक्यू में आएगी प्रैक्टिस तो, ठीक है ना। ओके रिपोर्ट, ये रिश्ते, ये कर्व, ये जरूरी है आपको जानने कैसे बने हैं कैसे नहीं बने। आगे लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट आपके कोर्स में है, बाकी सारे लॉन्ग रन के जो कॉस्ट कर्व्स हैं वो आपके कोर्स में नहीं है। लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट को हम यू शेप कर्व भी बोलते हैं, और इसको ही दोस्तों हम एनवेलप कर्व भी बोलते हैं, एनवेलप।
क्यों बोलते हैं? मान लो शॉर्ट रन के अंदर एवरेज कॉस्ट में बना रहा हूं अलग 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 प्लांट के अलग अलग कर्व हैं, एक ये है, एक ये है, एक ये है, अलग अलग। इसके मैं अलग अलग पॉइंट लेता हूं। मान लो कि मुझे इतना प्रोडक्शन करना है यहां तक, तो ये वाला कर्व बोल रहा है इतना खर्चा कर लो, लेकिन दूसरे वाला कर्व, ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये बोल रहा है ज्यादा खर्चा लगेगा, तो मैं पहले वाले प्लांट से प्रोडक्शन करूंगा। ये तीनों अलग अलग प्लांट के कर्व है, ठीक है। अगर मुझे यही प्रोडक्शन करना है तो दूसरा प्लांट बोल रहा है इतना खर्चा लगेगा मतलब सामने, और पहले वाला बोल रहा था ज्यादा ही खर्चा लगेगा, तो मैं यहां आऊंगा। और अगर मुझे इतना प्रोडक्शन करना है तो कम खर्चा यहां हो रहा है, बाकी सब ज्यादा लेंगे। तो दोस्तों ऐसे पॉइंट्स को ज्वाइन कर देंगे ना तो हमारे पास एक कर्व आता है, इसको बोलते हैं long run average cost curve. तो long run average cost curve U shape नहीं होता, ऐसे एनवेलप शेप होता है जिसने बहुत सारे ऐसे शॉर्ट रन के एवरेज कॉस्ट के कर्व्स अपने अंदर एनवेलप किए होते हैं। एनवेलप का मतलब लिफाफा होता है ना, नीचे लिफाफे के अंदर बहुत सारे कर्व समाये होते हैं। तो शॉर्ट रन के बहुत सारे एवरेज कॉस्ट कर्व इसने अपने अंदर समा लिए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इकोनॉमीज ऑफ स्केल और डिसइकोनॉमीज ऑफ स्केल क्या होता है? लॉन्ग रन से रिलेटेड कॉन्सेप्ट है। इकोनॉमीज ऑफ स्केल का मतलब होता है सस्ता, और डिसइकोनॉमीज का मतलब होता है सस्ता ना पड़ना, महंगा। जब एक कंपनी की एवरेज कॉस्ट कम होती चली जाती है तो बोलते हैं इकोनॉमीज ऑफ स्केल एंजॉय कर रही है वो। तो इकोनॉमीज ऑफ स्केल को कैसे दिखाते हैं? ये एवरेज कॉस्ट का कम होना, लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट, ये लगातार खर्चा कम हो रहा है, कंपनी को सस्ता पड़ रहा है, यानी कंपनी प्रोडक्शन कर रही है तो कंपनी को कॉस्ट सस्ती पड़ रही है, ये इकोनॉमीज ऑफ स्केल है। अब एवरेज कॉस्ट का वैसा होता है लॉन्ग रन का, तो यहां पर दो बातें दिखती हैं, यहां तक तो उसको सस्ता पड़ रहा था इस पॉइंट तक, ये तो ये इकोनॉमीज ऑफ स्केल है, यहां महंगा पड़ रहा है तो ये डिसइकोनॉमीज ऑफ स्केल है, ये वाला पोर्शन इकोनॉमीज ऑफ स्केल था, ठीक है। तो falling portion of long run average cost curve is the economies of scale. ये इतना डिटेल में आपको पढ़ना नहीं है, आप इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों तरीके से इकोनॉमीज ऑफ स्केल हो सकती है। इंटरनल इकोनॉमीज का मतलब कंपनी के अंदर के मैटर की वजह से जो कंपनी को सस्ता पड़ा है, और इंटरनल डिसइकोनॉमीज भी हो सकती है, कंपनी के अंदर कोई रीजन था उसकी वजह से कंपनी को चीजें महंगी पड़ रही हैं। एक्सटर्नल का मतलब कोई बाहर का कंपटीशन वगैरह की चीज उसकी वजह से कंपनी को फायदा हो रहा है तो वो एक्सटर्नल इकोनॉमीज ऑफ स्केल है, और कोई नुकसान हो रहा है तो वो एक्सटर्नल डिसइकोनॉमीज ऑफ स्केल है। तो इंटरनल कंपनी की इनसाइट वाली चीजों की वजह से फायदे नुकसान, और एक्सटर्नल मतलब कंपनी के बाहर की चीजों की वजह से फायदे नुकसान, बस इतना ही जानना है। और आगे न्यूमेरिकल्स की बात कर लेते हैं, पहले प्रोडक्शन फंक्शन की, फिर बात करेंगे कॉस्ट की। भाई प्रोडक्शन फंक्शन में मेनली तुम्हें तीन चीजें जाननी है, एक एपी, दूसरा एमपी और तीसरा टीपी, ठीक है। एपी का फॉर्मूला होता है TP upon variable factor, variable factor labour भी हो सकता है तो जनरली लेबर ही लिखा मिलता है। एमपी होता है TP N minus TP N minus one, यानी दो टीपी के बीच का डिफरेंस, यानी डेल्टा टीपी upon delta variable factor, labour लिख दिया मैंने यहां पर। और टीपी होता है आपका एवरेज प्रोडक्ट को अगर मल्टीप्लाई कर दो वेरिएबल फैक्टर से तो भी निकल जाएगा, या फिर मार्जिनल प्रोडक्ट को जोड़ते रहो तो भी टीपी आ जाएगा। न्यूमेरिकल सॉल्व करके देख लेते हैं। मान लो इधर लेबर लिखा है, इधर टीपी की वैल्यू लिखी है और लेबर की वैल्यू लिखी है zero one two three four और टीपी की वैल्यू लिखी है zero ten twenty five thirty five और फोर्टी। बोलता है एमपी निकालो। एमपी निकलेगा जी टीपी के डिफरेंस से, अंतर से निकलेगा, टीपी के बीच में जो भी अंतर आ रहा है। टीपी का अंतर है ना, TP N minus N minus one, तो जीरो है, कोई अंतर नहीं है, अभी डैश है। अभी देखो सामने वाली टर्म माइनस पीछे वाली टर्म, दस में से जीरो हो गया दस। अब यहां पर निकालना है, सामने पच्चीस है पीछे दस है, पच्चीस में से दस गया पंद्रह। ये निकालना है तो सामने पैंतीस है पीछे पच्चीस है, पैंतीस में से पच्चीस गया दस, अब चालीस में से पैंतीस गया पांच, ये एमपी निकल गया। लेकिन कलाकारी तब खेल सकता था तुम्हारे साथ वो जब लिखता लेबर एक है फिर तीन हो गई, टोटल प्रोडक्ट दस था फिर चालीस हो गया, एमपी बताओ कितनी है। एमपी शुरू की निकलेगी डैश, कोई चेंज नहीं आएगा। अब यह गेम खेलेगा, चालीस में से दस गए तीस, बच्चे इसको ठीक करके आएंगे नहीं, लेकिन ये ठीक नहीं होगा क्योंकि ये तब ठीक होता जब लेबर कॉन्टिन्यूसली एक एक के गैप से बढ़ता रहता। जब गैप बढ़ गया ना, एक और तीन के बीच का अंतर दो होता है, इसी गैप से डिवाइड कर दो इसको, पंद्रह आएगा, ये हमारा सही होगा। यहाँ पर फॉर्मूला कौन सा लगा है, ये वाला, delta TP upon delta L, यानी लेबर के बीच में जो डेल्टा है मतलब गैप है, हम उससे डिवाइड करते हैं। अब यहां क्यों नहीं करके दिखा रहे थे, क्योंकि यहां एक एक का गैप था भाई, इसलिए नहीं करके दिखा रहे थे, ठीक है। तो ये न्यूमेरिकल ध्यान रखना। अब एपी की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, एपी की वैल्यू सिर्फ टीपी से कैलकुलेट हो सकती है, zero upon zero not define. TP को लेबर से डिवाइड करते रहो, दस बटा एक दस, पच्चीस बटा दो साढ़े बारह, पैंतीस बटा तीन इलेवन पॉइंट समथिंग आ जाएगा, चालीस बटा दस दस आ जाएगा। अच्छा पैंतीस बटा तीन क्या आएगा, इलेवन पॉइंट सिक्स सेवन मान लो, ये आ रहा है, ठीक है ना। ऐसे वैल्यूज कैलकुलेट होती है। अब थोड़ा सा कॉस्ट के बारे में समझ लो। कॉस्ट के बारे में यार आउटपुट मान लो आपको दिया हुआ है zero one two three four, और यहां पर टीएफसी दी हुई है, टीएफसी दी हुई है मान लो forty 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 forty, short run में टोटल फिक्स कॉस्ट कांस्टेंट रहती है। और यहाँ टीवीसी दी हुई है, टीवीसी मान लो कितनी दी हुई है, मान लो शुरू में जीरो आउटपुट है तो जीरो ही है, यानी यहाँ से एमसीक्यू क्रैक होता है। जब शॉर्ट रन में प्रोडक्शन जीरो होता है तो वेरिएबल कॉस्ट जीरो होती है, लेकिन टोटल फिक्स कॉस्ट तभी भी होती है, मतलब कुछ ना कुछ होती होती है। जीरो दस अठारह, और यहां पर लिख देंगे चौबीस, छब्बीस लिख दो, छब्बीस क्यों लिखूं, जो मर्जी लिख दो यार, चौबीस लिख दिया। फिर लिख देंगे यहां पर साठ, जो मर्जी लिख दिया मान लो वैल्यू। अब निकालो सब कुछ, सब कुछ निकालना है। तो पहले तो टीसी निकालते हैं। टीसी होता है इन दोनों का टोटल, चालीस और जीरो चालीस, चालीस और दस पचास, चालीस और अठारह अट्ठावन, चालीस और चौबीस चौंसठ, चालीस और साठ सौ। चलो जी हो गया। अब निकालो एमसी। अब देखो एमसी निकालने के दो तरीके हैं, टीसी के बीच का गैप ले लो या टीवीसी। शॉर्ट रन में टीवीसी के बीच का गैप लेना, टीसी का भी ले सकते हो बट पहली वाली वैल्यू अलग आ सकती है। तो शुरू में जीरो है तो डैश, अब दस में से जीरो गया दस, अठारह में से दस गया आठ, चौबीस में से आठ गया छह, साठ में से चौबीस गया तो यहां बचते हैं छत्तीस, ये आ गई वैल्यू। अब ए फैमिली निकालो, यानी एएफसी निकालो, एवीसी निकालो और एसी निकालो। चलो जी निकाल दो, कोई दिक्कत नहीं है। एएफसी निकलेगा टीएफसी को आउटपुट से डिवाइड करने के बाद। टीएफसी ये रहा, आउटपुट ये रहा, चालीस बटा जीरो नॉट डिफाइन, चालीस बटा एक चालीस ही रहेगा, चालीस बटा दो, चालीस बटा तीन, चालीस बटा चार। ओके, एवीसी की वैल्यू निकलेगी, टीवीसी को डिवाइड करो आउटपुट से, टीवीसी ये रहा, इसको आउटपुट से डिवाइड करो, जीरो बटा जीरो जीरो, दस बटा एक दस, अठारह बटा दो नौ, चौबीस बटा तीन आठ, साठ बटा चार पंद्रह। सुपर फास्ट बच्चे इस बात को कैच कर लेंगे कि न्यूमेरिकल में क्वेश्चन सॉल्व हुए कैसे हैं, सुपर फास्ट बच्चे कैच कर लेंगे भाई, ठीक है। अब एसी की वैल्यू दो तरीके से निकल सकती है, टीसी को या तो आउटपुट से डिवाइड कर दो या एएफसी और एवीसी दोनों को जोड़ दो, दोनों तरीकों से निकल सकती है। अब इन दोनों को जोड़ोगे, डैश प्लस डैश डैश, चालीस प्लस दस पचास, बीस प्लस नौ उनतीस, तेरह पॉइंट तीन तीन प्लस आठ इक्कीस पॉइंट तीन तीन, दस प्लस पंद्रह पच्चीस। हो गया काम, सारी वैल्यूज निकाल दिया आपने। फिर यहां पर फॉर्मुलेज आपको अच्छे से आने चाहिए एक एक चीज के, कॉस्ट के भी और प्रोडक्शन के भी, बस इस बात को ध्यान रखना। प्रोडक्शन में तीन चीज थी, टीपी, एपी, एमपी, तीनों चीजों पे काम करना है। कॉस्ट में सात चीजें हैं, तीन है टी फैमिली की, TC, TFC, TVC, AC, AFC, AVC, और सातवीं है मार्जिनल कॉस्ट, इंक्रीमेंट कॉस्ट बोलते हैं ना इसको। अब जो एसी है इसको कहीं कहीं एटीसी भी बोल देते हैं, ठीक है। यहाँ सात चीजों का ख्याल रखना है, यहाँ पर तीन चीजों का ख्याल रखना है। तो एक न्यूमेरिकल और तुम्हारे सामने पेश करता हूँ। क्वांटिटी लिखी है मान लो वन से थ्री, जो एक नंबर का आ सकता है, और यहाँ पर मान लो टीवीसी लिखा है दस से अठारह, एमसी निकालो। बच्चे क्या करेंगे ज्यादातर, शुरू में तो नहीं निकल सकता, दस अकेली वैल्यू है, कोई चेंज नहीं, डैश। अब अठारह में से दस गए, आठ कर देंगे बच्चे जनरली। ये नॉर्मली ऑप्शन में ही मिलेगा तुम्हें, लेकिन ये गलत है। ये तब ठीक माना जाता जब यहाँ क्वांटिटी में कोई गैप नहीं होता। तो वन और थ्री है ना, जितना गैप है उससे डिवाइड करो, टू का गैप है उससे डिवाइड करो, फोर आएगा, फोर ठीक रहेगा, ये आपको ऑप्शन में मिलेगा भी। तो यहाँ घुमाएगा फिर आएगा आपको। अब दोस्तों आपके सामने एमसीक्यू पेश किए जाते हैं, मतलब एमसीक्यू की प्रैक्टिस करना सबसे ज्यादा ही जरूरी है अगर अच्छे नंबर लाने हैं तो। एमसीक्यू के बिना कुछ नहीं हो सकता, तो एमसीक्यू कर रहे हैं। पहला question, which of the following is considered production in economics? Economics में प्रोडक्शन किसको बोलते हैं भाई? आपके सामने चार ऑप्शन है, देखते हैं। टिलिंग ऑफ सॉइल, सॉइल पर टिलिंग करने से मतलब मिट्टी पर कुछ करने से, या singing a song before friends, दोस्तों के सामने गाना गा रहे हो वो प्रोडक्शन है, या preventing a child from falling into manhole on the road, मतलब गड्ढे में गिरने से किसी बच्चे को बताया तो ये प्रोडक्शन है, या painting a picture for pleasure, खुशी के लिए कोई ड्राइंग बना दी, पिक्चर बना दी। इन चारों में से प्रोडक्शन क्या है? प्रोडक्शन मतलब कोई सामान बनाना, टिलिंग ऑफ सॉइल प्रोडक्शन है यहाँ पर। तो उल्लू बनाने वाले ऑप्शन दिए हुए थे यार, कंफ्यूज नहीं होना है। ए ठीक है, ए के साथ जाएंगे। तो इजी क्वेश्चन के साथ शुरुआत कर रहे हैं, आईसीएआई के स्टडी मटेरियल के क्वेश्चन है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कौन सी करेक्ट स्टेटमेंट है चारों में से, चारों स्टेटमेंट पढ़नी पड़ेगी फिर तो, नीचे से पढ़ना शुरू करते हैं। Internal economies of scale can accrue when industry expands beyond optimum. Beyond optimum मतलब, ऑप्टिमम का मतलब होता है बेस्ट, ये वाला जहां पर आइसोक्वांट और प्रोडक्शन एक दूसरे को कट कर रहे हैं। कह रहा है इसके बाहर जाके अगर कंपनी प्रोडक्शन करे तो internal economies of scale achieve हो सकती है? नहीं, तब नहीं होगी। यही ऑप्टिमम ही बेस्ट पॉइंट है जहां पर मजा आ रहा है उसको। फिर economies of scale arise only because of indivisibility of factors of proportion, factor proportions, यानी जो हमारे पास फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है वो इंडिविजिबल है, मतलब डिवाइड नहीं हो सकते, इसलिए इकोनॉमीज ऑफ स्केल अराइज होती है। मतलब चीजें सस्ती क्यों पड़ती है हमें, फैक्टर का तो ऐसा इंडिविजिबिलिटी का कोई रिलेशन नहीं है। अगला, the law of increasing returns to scale relate to the effect of changes in factor production. Law of increasing return सिर्फ ये बताता है कि फैक्टर, फैक्टर में चेंजेस आएंगे, चेंजेस नहीं, इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल बताता है कि फैक्टर के प्रोपोर्शन में इंक्रीज होगा, जिस रेशो में उस रेशो में आउटपुट इंक्रीज होगा। ठीक है, अगला, the average product is at maximum when MP यानी marginal product is equal to average product. क्या बोल दिया इसने, इसको देखते हैं जरा।
ये मान लो एवरेज प्रोडक्ट है, फिर इसके साथ में ये मार्जिनल प्रोडक्ट है। तो कहते हैं एवरेज प्रोडक्ट अपने आप में मैक्सिमम तब होता है जब एमपी कर्व उसको कट करता है। ये बात बिल्कुल सही है, यही बात सही है। तो ए के साथ जाएंगे, ए हमारा ऑप्शन है, अगेन ए इज राइट। ठीक है जी, अगले पे चलते हैं। क्या बोलता है, which of the following is not a characteristics of land. Land मतलब कोई भी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है उसके कैरेक्टरिस्टिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है। तो इन चारों में से कौन सी उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है, पढ़ते हैं जरा फिर भाई। Its supply for the economy is limited, यानी फिक्स्ड है, मतलब जितनी लैंड है दुनिया में उतनी रहेगी, बिल्कुल सही बात है ये। फिर इट इज इमोबाइल, इसको शिफ्ट नहीं कर सकते, बिल्कुल ठीक है। It is its usefulness depends on human efforts, ये कितनी इस्तेमाल हो सकती है ह्यूमन एफर्ट पे डिपेंड करता है। और इसको क्या बोल सकते हैं हम, इसके लिए बोलते हैं कि ये पैसिव फैक्टर है। इसका मतलब यही तो होता है ना, लैंड एक पैसिव फैक्टर है, नॉट एक्टिव फैक्टर। तीनों बातें ठीक है, मतलब चौथी नहीं है, लेकिन पढ़ तो लो। It is produced by our forefathers, land किसी ने नहीं बनाई, नेचर का गिफ्ट है, ये गलत है, ये नेचर गिफ्ट है भाई। हमारे फोर फादर्स मतलब पूर्वजों ने नहीं बना के दी लैंड, लैंड तो पहले से ही है। तो डी ऑप्शन यहां मार्क करेंगे, डी लैंड की फीचर नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगला, which of the following statement is true, यानी फिर बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है, तो तीन स्टेटमेंट गलत भी होंगी। इनको यार नीचे से पढ़ना शुरू करते हैं, अब जैसे मर्जी सॉल्व कर लो, अपने अपने तरीके हैं, हरे रंग से करते हैं। चलो, the supply curve of labour is upward sloping curve. तो लेबर का सप्लाई कर्व आपको बताऊं, अपवर्ड स्लोपिंग नहीं, बैकवर्ड बेंडिंग होता है लेबर का सप्लाई कर्व, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। अगला, external economies go with size and internal economies go with location, गलत, उल्टा लिख दिया। अगला, savings can be influenced by government policies, सरकार की नीतियों की वजह से सेविंग बदल सकती है। सरकार हमारे ऊपर टैक्स ज्यादा लगाएगी तो हम कम सेव कर पाएंगे, टैक्स कम लगाएगी तो हम ज्यादा सेव कर पाएंगे, ऐसा होता है क्या? ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। सरकार अगर हमें इंटरेस्ट ज्यादा देगी तो हम सेव ज्यादा कर लेंगे, सरकार हमें इंटरेस्ट कम देगी तो हम सेव कम भी कर सकते हैं। कुछ फैक्टर्स हैं मतलब गवर्नमेंट पॉलिसी के जो हमारी सेविंग्स को अफेक्ट करते हैं। तो ये बात तो सही लग रही है, लेकिन ऊपर देख लेते हैं। Accumulation of capital depends solely on income of individuals, मतलब कैपिटल कितनी इकट्ठी हो रही है ये डिपेंड करता है इंडिविजुअल की इनकम पे, नहीं इस पे डिपेंड नहीं करता, बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, लेकिन ये फैक्टर नहीं है उसका। तो बी ठीक है यहाँ पर, सेविंग सरकारी पॉलिसी से अफेक्ट होती है भाई। तो ऐसे देखो कॉन्सेप्ट करने के बाद ऐसे अटपटे चटपटे न्यूमेरिकल मिल जाएंगे, एमसीक्यू मिल जाएंगे, तो सॉल्व करने पड़ेंगे ना। अगला, In the production of wheat, गेहूं बनाते समय all of the following are variable factors, सब वेरिएबल फैक्टर हैं, all of the following that are used by the farmer except. यार जब गेहूं का प्रोडक्शन करोगे तो नीचे जो लिखे हुए सारे वेरिएबल हैं, किसको छोड़कर, किसको एक्सेप्ट। तो चार ऑप्शन दिए हुए हमें और हम नीचे से पढ़ना शुरू करेंगे। The number of hours that farmer spends in cultivating the wheat field, number of hours मतलब उसकी लेबर, जितने समय वो काम कर रहा है फार्मर, ठीक है, क्या ये वेरिएबल है, ये बताना भाई। अगला, the tractor used by farmer in planting and cultivating not only wheat but also corn and barley. Barley का मतलब जौ होता है, जौ, ठीक है। तो ट्रैक्टर जो यूज कर रहा है वो वीट के लिए, कॉर्न के लिए, बार्ले के लिए, वो इसका आंसर होना चाहिए, ठीक है। या फिर the field that has been cleared of trees and in which the crop is planted, या वो एरिया जहां पर खेती करनी है उसको क्रॉप प्लांट करनी है उसकी बात कर रहा है। या देखते हैं the seed and fertiliser used when the crop is planted, या जब क्रॉप प्लांट की है मतलब खेती की है, गेहूं के पौधे लगाए हैं, उसके अंदर जो बीज और खाद, केमिकल वाली खाद को फर्टिलाइजर बोलते हैं। बड़े कंफ्यूजिंग ऑप्शन है ना, ऐसे ही ऑप्शन आते हैं एग्जाम के अंदर, ठीक है। रियल टच में आते हैं कॉन्सेप्ट, इसलिए थोड़ा कम मैटर करता है, एमसीक्यू की प्रैक्टिस ज्यादा मैटर करती है। तो बोल रहा है दोबारा देखो question, in the production of wheat, जब भी गेहूं बना रहे हैं, all of the following are variable factors that are used by the farmer, मतलब सब कुछ वेरिएबल होता है, किसको छोड़कर। तो जितने भी पढ़े हमने, सिर्फ जो फील्ड है ना, ये लैंड, ये लैंड हमारे पास फिक्स्ड है, समझ रहे हो, बाकी सब वेरिएबल है। तो लैंड ही फिक्स्ड है, फील्ड दे दिया ना यहां पर, तो ये बी सही है, बी के साथ जाएंगे, लैंड ही, लैंड मतलब फील्ड। ओके, अगले क्वेश्चन में मूव करते हैं। चलो जी, which one of the following is also known as planning curve. Planning curve किसको बोलते हैं? प्लानिंग कर्व एटीसी नहीं, एवीसी नहीं, short run average cost curve नहीं, लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट को प्लानिंग कर्व बोलते हैं, ये बात ठीक है, तो ए ठीक है। प्लानिंग कर्व और बताऊं इसके अंदर जो छोटे छोटे कर्व थे ना वो एवरेज कॉस्ट वाले, भाई पीछे बताता हूं, वापस चलते हैं, यहां पर डिराइव करके बताया था आपको ये, ये वाले, इन छोटे छोटे कर्व को बोलते हैं प्लांट कर्व, ठीक है। और ये वाला कर्व है हमारे पास एनवेलप कर्व, और सॉरी प्लानिंग कर्व, प्लानिंग कर्व। अच्छा, एनवेलप कर्व छोटे छोटे एमसी को ज्वाइन करके आता है, वो होता है envelope curve, MC long run MC को, ठीक है, वो उनका एनवेलप कर लेता है, ध्यान रखना। चलो जी आगे आ जाते हैं अपने एमसीक्यू पे। छह हमने क्वेश्चन सॉल्व कर लिए क्या? छह कर लिए, सातवें पे आ रहे हैं। क्या लिखा है? If a firm moves from one point on a production दोबारा सुनो, आइसोक्वांट की बात हो रही है, ठीक है। If a firm move from one point on a production isoquant to another, which of the following will not happen? यानी मान लो अगर ये आइसोक्वांट कर्व है और इसके ऊपर बहुत सारे पॉइंट्स हैं, ए बी सी, बहुत सारे हो सकते हैं। एक फर्म अगर एक से दूसरे पॉइंट पे मूव कर रही है तो ये आइसोक्वांट कितने भी पॉइंट दिखा ले, सारे के सारे पॉइंट पे प्रोडक्शन सेम रहता है, ठीक है। सिर्फ लेबर कैपिटल के कॉम्बिनेशन चेंज होते हैं। तो उससे रिलेटेड बात हो रही है, क्या बोल रहा है ऑप्शन में लिखा है a change in the ratio in which inputs are combined to produce output, ठीक है। तो बोल रहा है इन चारों में से कौन सी बात नहीं होगी। तो यार ये क्या कह रहा है, इनपुट के रेशियो बदलते रहेंगे। हाँ, इनपुट के रेशियो बदलते रहेंगे लेकिन आउटपुट सेम होगा, ये बात सही है। अगला, a change in the ratio of marginal product of input. Marginal product of input मतलब इनपुट जो आपको रिटर्न दे रहा है उसका रेशियो बदल रहा है। हाँ, उसका रेशियो बदल रहा है, अलग अलग इनपुट अलग रिटर्न दे रहा है, लेकिन दोनों कंबाइन होकर एक ही रिटर्न दे रहे हैं, ये बात ठीक है। अगला, a change in marginal rate of technical substitution, यानी एमआरटीएस बदल रहा है। हाँ, जैसे जैसे पॉइंट पे मूव गिर रहे हैं एमआरटीएस भी बढ़ रहा है, गिर रहा है, इसका एमआरटीएस गिरता रहता है, ठीक है। अगला, a change in the level of output. नहीं भाई ये गलत है, कोई भी आइसोक्वांट का पॉइंट अलग अलग लेवल ऑफ आउटपुट नहीं दिखाता, सारे आइसोक्वांट के point same level of output दिखाते हैं, ठीक है जी। तो डी यहां पर ठीक है, डी के साथ चल पड़ो भाई, ओके रिपोर्ट तरीके से आ गए आठवें क्वेश्चन पे। क्या बोल रही है बाबू, with which of the following is the concept of marginal cost closely related. इन चारों में से किसके साथ मार्जिनल कॉस्ट का कॉन्सेप्ट क्लोजली रिलेटेड है? चार चीजें दी हुई है आपको, नीचे से पढ़ना शुरू करते हैं। इकोनॉमिक कॉस्ट, ये क्या होता है? Accounting cost plus implicit cost. Opportunity cost, ये वो जो हमने फोरगोन कर दी। फिक्स्ड कॉस्ट या वेरिएबल कॉस्ट। फिक्स्ड कॉस्ट का कोई लेन देन नहीं है, वेरिएबल कॉस्ट के साथ रिलेटेड होता है मार्जिनल कॉस्ट, तो ए ठीक है। शॉर्ट रन में एमसी क्या होता है ना, TVC N minus TVC N minus one, variable cost के साथ रिलेटेड होता है। और लॉन्ग रन में अगर टीसी के साथ है तो लॉन्ग रन में फिर फिक्स कॉस्ट होती नहीं, तब भी वेरिएबल कॉस्ट है। लॉन्ग रन के अंदर सारी कॉस्ट वेरिएबल कॉस्ट होती है। आ जाओ अगला, which one of the following या which of the following statement is correct. चारों में से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, कौन सी सही है, मतलब तीन गलत है। पहले नंबर पे लिखा है when average cost is rising the marginal cost must also be rising. जब एसी बढ़ रही होती है तो एमसी भी बढ़नी चाहिए। कैसे? ये मान लो एसी है तो ये मान लो एमसी है, तो जब एसी बढ़ रही है ये बढ़ रही है येलो जगह से एसी, तो एमसी भी बढ़नी चाहिए, नहीं नहीं एमसी तो इससे पहले से बढ़ रही है, तो ये स्टेटमेंट फॉल्स हो गई। ठीक है, अगले पे आ जाओ। When average cost is rising the marginal cost must be falling, यानी जब एवरेज कॉस्ट बढ़ रही है ये तो मार्जिनल कॉस्ट को फॉल होना चाहिए, नहीं नहीं फॉल तो यहां हो रही थी, ये बढ़ भी सकती है और पहले से भी बढ़ रही है, ये स्टेटमेंट भी गलत हो गई। तीसरी, when average cost is rising marginal cost is above the average cost, जब एवरेज कॉस्ट बढ़ रही है तो मार्जिनल कॉस्ट उससे ऊपर है। देख लो व्हाइट से दिखाता हूं, जब एवरेज कॉस्ट बढ़ रही है तो एमसी इससे ऊपर है, देखो ऊपर है, ठीक है, ये बात ठीक लग रही है। अगला, when average cost is falling marginal cost must be rising, जब एवरेज कॉस्ट फॉल कर रही है ये तो एमसी राइज होनी चाहिए, नहीं फॉल भी कर रही है राइज भी कर रही है, तो ये वाली भी गलत है। सी के साथ जाएंगे, सी ठीक है हमारा यहाँ पर, ठीक है जी। अगले दसवें क्वेश्चन पे चलते हैं और लिखा है which of the following is an example of explicit cost. Explicit cost की बात हो रही है, मतलब अकाउंटिंग कॉस्ट की बात हो रही है, जो अकाउंट्स के अंदर रिकॉर्ड किया जाता है उस खर्चे की बात हो रही है। तो पेन का कलर चेंज करते हुए दौड़ते हैं और ऑप्शन पढ़ेंगे भाई। पहला, the wages of proprietor, proprietor मतलब दुकान का एक अकेला मालिक, उसकी बात हो रही है। Wages of proprietor could have made by working as an employee of large firm. अच्छा, ये कह रहा है मान लो आपने अपनी दुकान खोल ली, आप अपनी दुकान के मालिक हो, लेकिन तुम किसी दूसरी कंपनी में नौकरी करके पैसा कमा सकते थे, तो वो वेज क्या एक्सप्लिसिट कॉस्ट होगी? नहीं होगी बिल्कुल भी, ये इंप्लिसिट कॉस्ट होती है जो वो सोच रहा है। या फिर the income that could have been earned in alternative uses by the resource owned by the firm, या ये बोल रहा है कि वो इनकम जो वो बंदा अर्न कर सकता था अपने रिसोर्सेज को कहीं और इस्तेमाल करके, जो उसने कंपनी में कर दिए, ठीक है, ये भी एक्सप्लिसिट कॉस्ट का एग्जांपल नहीं है, इंप्लिसिट कॉस्ट ये है। या the payment of wage by the firm, firm ने सैलरी दी अपने एम्प्लॉइज को, अकाउंट में रिकॉर्ड किया उसको, हाँ किया, जो रिकॉर्ड किया जाता है वही अकाउंटिंग कॉस्ट होता है। या the normal profit earn by a firm, profit cost नहीं है, ठीक है ना, तो सी नंबर पे जाएंगे, ये ओके रिपोर्ट है। Normal profit earn by the firm, ये कॉस्ट नहीं होता, ध्यान रखना, ठीक है जी। आ, ये अगर बात, बात करो तो नॉर्मल प्रॉफिट वो प्रॉफिट होता है जहां पर कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा और कोई लॉस नहीं हो रहा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं जी, क्या लिखा है, what is the production function. Technical relationship है इनपुट और आउटपुट के बीच में, ठीक है, पहले ही बताया था, तो ऑप्शन पढ़ लेते हैं। लिखा है technical relationship between physical input and physical output. पहला ही सही है तो फिर कुछ और पढ़ने की जरूरत ही नहीं है यार, यहीं ओके करो इसको, ये नंबर ठीक है। जब एग्जैक्ट डेफिनेशन मिल गई तो आगे भागने की जरूरत ही नहीं है, सारे ऑप्शन बस कंफ्यूज करने के लिए दिए हुए हैं, इससे कुछ और सीख मिलती नहीं है। अगले पे आ जाओ। Laws of production does not include, यानी जो प्रोडक्शन के लॉ है उसमें क्या इंक्लूड नहीं होता वो बताना है। तो returns to scale long run का प्रोडक्शन फंक्शन है, law of diminishing returns to factor short run का प्रोडक्शन फंक्शन है, लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन, ये दोनों एक दूसरे के नाम है अलग अलग। तो least cost combination of factors ये प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम से रिलेटेड है, तो ये लॉ नहीं होता, ये ऑप्टिमाइजेशन की बात हो रही है, डी के साथ जाएंगे, ठीक है जी। अगले बढ़ते हैं तेरहवें नंबर का क्वेश्चन आइसोक्वांट के बारे में है, ठीक है। एंड आइसोक्वांट शोज, आइसोक्वांट क्या शो करता है वो बताना है, सारे ऑप्शन पढ़ेंगे करके। All the alternative combination of two inputs, हाँ ऑल्टरनेटिव कॉम्बिनेशन शो करता है दो इनपुट्स, लेबर कैपिटल कुछ भी बोल लो, that can be produced by using a given set of output fully and in the best possible way. मतलब वो बेस्ट पॉसिबल वे में प्रोडक्शन करने की कैपेसिटी को शो करता है, नहीं वो तो प्रोड्यूसर इक्विलिब्रियम शो करता है, तो ये लाइन तो गलत हो गई। फिर क्या शो करता है, all the alternative combination of two products, product के कॉम्बिनेशन शो नहीं करता बिल्कुल भी, इनपुट के शो करता है, आगे लाइन पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। फिर बोल रहा है all the alternative combination of two inputs, हाँ ठीक है, दे that yield, yield का मतलब बोल दो provide, that provide the same level of total product, हाँ जो same level of output show करते हैं वही है। सी ठीक है, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है, तो सी के साथ जाएंगे ओके रिपोर्ट तरीके से। क्वेश्चन नंबर 14 पे आ जाते हैं भाई, क्या बोल रहा है, इकोनॉमीज ऑफ स्केल मतलब falling long run average cost, सस्ता पड़ना, exist because firm increases its size in the long run. Economies of scale इसलिए एग्जिस्ट करती है क्योंकि फर्म लॉन्ग रन में अपना साइज एक्सपेंड कर देगी, बढ़ा देगी। तो इसके पीछे कौन सा रीजन है, रीजन बहुत सारे हैं भाई, पढ़ लेते हैं। Labour and management can specialise in their activities more, labour और मैनेजमेंट स्पेशलाइज हो जाते हैं एक्टिविटी में तो खर्चा कम आता है। जब स्पेशलाइज नहीं होते ना जो लोग, वो वेस्टेज ज्यादा करते हैं, जो ट्रेंड होते हैं, एक्सपर्ट होते हैं, वो वेस्टेज कम करते हैं। तो ये बिल्कुल ठीक लग रहा है आ, कि इकोनॉमीज ऑफ स्केल आएगी अगर स्पेशलाइज हो जाएंगे तो। अगला, as a larger input buyer the firm can get finance at lower cost. अगर फर्म बहुत सारे इनपुट खरीद ले, रॉ मटेरियल एक बार में होलसेल के भाव में खरीद ले, तो फर्म को भी कॉस्ट कम पड़ेगी। बिल्कुल ये भी सही है कि इनपुट लोअर कॉस्ट पे पड़ जाएगा फर्म को अगर बहुत सारी क्वांटिटी में परचेज कर ले तो। फिर the firm can afford to employ more sophisticated technology in Production. Sophisticated मतलब हाईटेक टेक्नोलॉजी होती है, फर्म उसको अफोर्ड कर सकती है, बिल्कुल कर सकती है अगर उसको इकोनॉमीज ऑफ स्केल हो रही हो तो, यानी अपना साइज एक्सपेंड कर रही हो दोस्तों। तीनों बातें सही है दोस्तों, ऑल ऑफ these D पे लिखा है तो डी के साथ जाएंगे, यही हमारा सही आंसर है। ठीक है जी, पंद्रहवें पे आ जाओ। क्या बोला है, the production function. Production function के बारे में लाइन लिखी है, क्या है ये? प्रोडक्शन फंक्शन टेक्निकल रिलेशन है फिजिकल इनपुट और फिजिकल आउटपुट में। ठीक है, तो लिखा है is the relationship between the quantity of input used and resulting quantity of output. Quantity of input use की है जितनी और फाइनली क्या आउटपुट आया है। ऐसा लगता नहीं, हाँ इनपुट को यूज किया तो आउटपुट कुछ प्रोड्यूस हुआ है, इसके बीच में रिश्ता है, थोड़ा थोड़ा लिंक लग रहा है। फिर tell us the maximum attainable output from a given combination of input. हाँ ये बताता है कि इतने इनपुट लगा दोगे तो इतना आउटपुट आपको मिलेगा, ये लाइन भी ठीक लग रही है। फिर express the technological relationship between input and output, ये लाइन तो डेफिनेशन है, ये भी ठीक लग रही है, तीनों ठीक लग रही है। तो चौथे पे ऑल ऑफ द अबव लिखा है, डी के साथ जाएंगे, डी के साथ भागेंगे, दौड़ेंगे। हम्म, तो ये एमसीक्यू की प्रैक्टिस जरूरी है। आगे आते हैं, चलो जी कितने बड़े बड़े ऑप्शन लिखे हैं। लिखा है implicit cost can be defined as, implicit cost की डेफिनेशन पूछ रहा है, तो इंप्लिसिट कॉस्ट वो खर्चा होता है जो एक ऑनर अपने घर से करता है और उसको अकाउंट्स में रिकॉर्ड नहीं करवाता। ठीक है, तो क्या लिखा है, money payment made to the non owner of the firm for the self owned factor employed in the business and therefore not entered in the books of accounts. आधी बातें ठीक लिखी है, नॉन ओनर नहीं होता, ऑनर होता है, जो मालिक है उसने जो खर्चा किया है। ठीक है, लिखा है मनी नॉट पेड, हाँ पहली बात तो मेड भी नहीं है, पेड ही नहीं किए तो ठीक है। Money not paid, money not paid out to the owner, जो मालिकों को पैसे नहीं दिए गए, मालिक ने अपने घर से लगाए थे लेकिन कुछ नहीं मिला, of the firm for the self owned factors employed in a business and therefore not entered in the books of accounts. Yes, ये डेफिनेशन सही है, तो आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है। क्या बोलता है कि ऑनर ने अपने घर से पैसे लगाए थे, उसको कंपनी की तरफ से ना मिले, ना अकाउंट्स में रिकॉर्ड हुए, वो सारे पैसे इंप्लिसिट कॉस्ट होते हैं, तो बी के साथ जाएंगे, बी ही सही है। अगले पे चलते हैं जी, क्या बोलता है, the most important function of an enterprise या एंटरप्रेन्योर इज टू डैश। एक किसी भी एंटरप्राइज का सबसे महत्वपूर्ण फंक्शन क्या होता है? चार ऑप्शन है। इनोवेशन, इनोवेशन होता है, रिसोर्स का कोऑर्डिनेशन होता है, bear the sense of responsibility ना, फाइनेंस, अर्न प्रॉफिट, इनमें से कुछ नहीं होता, ए वाला होता है, ए के साथ जाएंगे। ठीक है जी, ए ही ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगला, 18 नंबर का क्वेश्चन है, लिखा है economic cost of production differ from accounting cost of production because economic cost और अकाउंटिंग कॉस्ट एक दूसरे से अंतर क्यों है? अब देखो ना, इकोनॉमिक कॉस्ट, अकाउंटिंग कॉस्ट और इंप्लिसिट कॉस्ट का टोटल है। अकाउंटिंग कॉस्ट को एक्सप्लिसिट कॉस्ट भी बोलते हैं। तो देखो क्या बोलता है, आ, नीचे से पढ़ते हैं इसको, चलो। Economic cost add to the opportunity cost of a firm which uses its own resource. अच्छा, यही इन्होंने दाग दिया सही आंसर है। ये कह रहा है जो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट फर्म है उसके अंदर अगर इंप्लिसिट कॉस्ट ऐड कर दें तो वो हमारे पास इकोनॉमिक कॉस्ट बन जाएगी। हाल फिलहाल सही लग रही है बात, आगे बढ़ते हैं। Accounting cost include expenditure for hired resources while economic cost do not. Accounting cost में तो हायर एक्सपेंडिचर इंक्लूड होता ही होता है, इकोनॉमिक कॉस्ट में नहीं होता। नहीं, ऐसा नहीं है, इकोनॉमिक कॉस्ट में अकाउंटिंग कॉस्ट होती है यार, ठीक है। यही वाला ऑप्शन ठीक है, डी वाला, डी के साथ ही जाएंगे, जब डी सही लग रहा है तो इसके साथ ही जाएंगे, और कोई भी सही नहीं है। उन्नीस में पे आ जाते हैं, डायग्राम बना हुआ है, एवीसी, एटीसी और एमसी। एमसी ने इन दोनों कर्व को उनके मिनिमम पॉइंट पर कट किया है, ऐसा मान लो। तो क्या बोल रहा है ये, in figure below possible reason why the average variable cost curve approach the average total cost curve as output rises. Why the average variable cost curve approach approach the average total cost curve as output rises. कह रहा है कि एवीसी एसी की तरफ क्यों बढ़ रहा है, एटीसी की तरफ क्यों बढ़ रहा है, यानी इन दोनों के बीच का गैप धीरे धीरे कम हो रहा है ना, ये कर्व धीरे धीरे बढ़ता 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 एटीसी की तरफ आ रहा है, ऐसा क्यों, उसका क्या रीजन है भैया? इन दोनों के बीच का गैप होता है एएफसी, प्रोडक्शन के बढ़ने के साथ एएफसी की वैल्यू कम होती रहती है। तो यहां देखना है कि हमें एएफसी के बारे में कहां पर एक्सप्लेनेशन लिखी हुई है, ठीक है। बिकॉज फिक्स कॉस्ट फॉलिंग नहीं, टोटल कॉस्ट राइजिंग नहीं, मार्जिनल कॉस्ट अबव, एएफसी का चक्कर है यार। Average fix cost are falling as output rises, हाँ एएफसी फॉलिंग ही रीजन है इसका। डी ठीक है, डी के साथ जाएंगे। इस बात को सही से समझ लेना कि एसी माइनस एवीसी एएफसी होता है, तो इन दोनों के बीच का जो गैप है वो ये गैप ही तो धीरे धीरे कम हो रहा है, यानी एएफसी की वैल्यू कम होती है तभी ये गैप धीरे धीरे कम हो रहा है। और कोई तुमसे पूछ ले कि भाई ये शॉर्ट रन एवीसी या शॉर्ट रन एसी या शॉर्ट रन एमसी, ये तीनों यू शेप क्यों होते हैं? तो सबका reason law of variable proportion है। लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन की वजह से ये शॉर्ट रन वाले कर्व यू शेप्ड होते हैं। और long run AC planning curve क्यों होता है? It is because of the law of returns to scale. ये रीजन समझ लेना। तो ये अब क्वेश्चन आया हमारे सामने, marginal cost changes due to change in, marginal cost क्यों बदलती है?
उसका रीजन बताना है, डैश है। तो हमारे पास चार ऑप्शन गिवन है। पहला टोटल कॉस्ट में बदलने से, या एवरेज कॉस्ट में बदलाव से, या वेरिएबल कॉस्ट के बदलाव से, या क्वांटिटी ऑफ आउटपुट के बदलाव से। भैया एमसी का तो फॉर्मूला होता है TVC N minus TVC N minus one. अगर TC N minus TC N minus one भी फॉर्मूला होता है तो ये लॉन्ग रन में होता है। लॉन्ग रन में फिर कोई फिक्स कॉस्ट होती नहीं, सारी कॉस्ट वेरिएबल कॉस्ट होती है। ये शॉर्ट रन में होता है, तो शॉर्ट रन में वेरिएबल कॉस्ट से लेन देन है, तो एमसी का लेन देन वेरिएबल कॉस्ट से ही है और किसी से नहीं है। सी के साथ जाएंगे, सी हमारा सही आंसर है। ठीक है, कुछ तो ये चीजें कराई हैं, कुछ क्वेश्चंस आपको PW की ऐप पे मिलेंगे डीपीपी की फॉर्म में, वो जाके सॉल्व करो और बताओ कितना मजा आ रहा है। दोस्तों कोई दिक्कत, डाउट, परेशानी हो कमेंट सेक्शन में बता देना, हर एक चीज का समाधान किया जाएगा, समझ लो। तो आज की क्लास में दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।